वृंदावन बिहारी लाल की। अब आप लोग सावधान होकर हमारी बात सुनेंगे। मैं कौन हूँ, मेरा कौन है, इस प्रश्न के उत्तर में प्रमुख रूप से दो उत्तर सामने आते हैं। कुछ कहते हैं मैं शरीर हूँ, कुछ कहते हैं मैं शरीरी हूँ। शरीरी अर्थात शरीर वाला। एक को भौतिकवादी कहते हैं, एक को अध्यात्मवादी कहते हैं। जो अपने को शरीर कहते हैं वे भौतिकवादी हैं, क्योंकि ये शरीर पंच महाभूत का है। और जो शरीरी को मैं कहते हैं, मानते हैं, वे अध्यात्मवादी कहलाते हैं, क्योंकि वे भौतिकवाद को नहीं स्वीकार करते मैं के विषय में। कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं केवल अध्यात्मवाद ही वाद है, भौतिकवाद है ही नहीं, अर्थात संसार है ही नहीं, केवल एक अध्यात्मवाद है, ब्रह्म है, एक पर्सनैलिटी है। ये ही लगाना बड़ा डेंजरस है। भौतिकवाद ही है, अध्यात्मवाद ही है, ये दोनों बातें गलत हैं। दोनों वाद अपने अपने स्थान पर ठीक हैं। बिना शरीर के शरीर ही नहीं रहा अनादिकाल से, और बिना शरीरी के शरीर नहीं रहा अनादिकाल से।
एक हमारा ये स्थूल शरीर है पंच महाभूत का, आप कहेंगे ये समाप्त हो जाता है, तब तो अध्यात्मवाद अकेला रह जाता है। नहीं, मैंने आपको बताया था कि एक शरीर और है जो आत्मा के साथ मृत्यु के बाद जाता है। उसमें पाँच कर्मेंद्रियाँ, पाँच ज्ञानेन्द्रियाँ, पाँच प्राण, एक मन, एक बुद्धि, एक अहंकार, ये अठारह तत्व होते हैं। उसको सूक्ष्म शरीर कहते हैं। वो हमको पहले मिल जाता है इसी शरीर में, तब इस शरीर को हम छोड़ते हैं। अर्थात मरना जिसे आप कहते हैं। वेद कह रहा है सहाई बाई सर्वयुक्रामत कौशिक की उपनिषद तीन चार। स माने आत्मा, यदा अस्मात् शरीरा दुत्क्रामति। जब शरीर छोड़ता है, जीव बाहर निकलता है तो अठारह तत्वों वाला सूक्ष्म शरीर लेके निकलता है। और महाप्रलय में भी एक शरीर रहता है, कारण शरीर। और फिर जन्म हुआ तो स्थूल शरीर, सूक्ष्म शरीर, कारण शरीर, तीनों रहते हैं। स्थूल शरीर तो आप जानते ही देख ही रहे हैं। और सूक्ष्म शरीर भी आप अनुभव करते हैं। कब? स्वप्न में। आप लोग सपना देखते हैं लगभग रोज। आपका शरीर तो खाट पर पड़ा है, ऊपर से रजाई भी है। आजकल जाड़े का मौसम है। लेकिन आप निकल करके उस रजाई से और शरीर से भी सूक्ष्म शरीर के द्वारा तमाम संसार देखते हैं, सुनते हैं, सूंघते हैं, रस लेते हैं, स्पर्श करते हैं, सोचते हैं, जानते हैं, सुखी दुखी होते हैं सपने में। कहाँ कहाँ नहीं जाते। और जबकि शरीर आपके बिस्तर पर रहता है और कारण शरीर कहते हैं वासना को, वो तो आपके साथ सदा है ही। इच्छाएँ, ख्वाहिशें, और जितनी भी वासनाएँ आपकी हैं, उनका एम एक है। ये सबसे बड़ा आश्चर्य है। देखो, संसार में चौरासी लाख प्रकार के शरीर बने हैं। वो प्रकृति ने बनाए, भगवान ने बनाए, जो कुछ चाहो मान लो। सब अलग अलग कोई जल में ही रहते हैं, जल के बाहर आए, मर गए। जैसे मछली, कोई जल में भी रहता है और बाहर भी रहता है। जैसे मगर, कछुआ, तमाम ऐसे हैं जल के जंतु जो बाहर भी बैठे रहते हैं और पानी में भी पड़े रहते हैं, डूबते उबते नहीं। और बहुत से ऐसे होते हैं जो आकाश में भी उड़ते हैं और पृथ्वी पर भी रहते हैं। पक्षी दिन भर उड़ते रहते हैं, फिर पेड़ पर बैठ जाते हैं, पृथ्वी पर बैठ जाते हैं, आपके सिर पर बैठ जाते हैं। और पृथ्वी पर चलने वाले तो आप लोग हैं ही। और तमाम अन्य पशु पक्षी के अलावा भी जंगली जानवर आप देखते हैं, पृथ्वी पर चलते हैं, वो जल में जाएँगे तो डूब जाएँगे और आकाश में उड़ नहीं सकते। ऐसे ही पैदा होने में भी कोई पसीने से पैदा होता है, किसी का शरीर जुए पड़ गई, गोबर से बिच्छू पैदा हो गया, कोई ज़मीन से पैदा हो जाता है, और आप लोग भी योनि से पैदा होते हैं, कुछ अंडे से पैदा हो जाते हैं। कितना विलक्षण है सृष्टि में। एक मनुष्य कोई ले लो, आज छह सात अरब आदमी हैं हमारे वर्तमान ब्रह्मांड में, सबकी शक्ल अलग अलग। एक लाख आदमी के बीच में आप अपने बाप को पहचान लेते हैं, अपनी माँ को पहचान लेते हैं। अरे अंगूठा निशानी भी नहीं मिलता दो का। और कमाल देखो, सब चीज़ अलग अलग लेकिन जितनी ख्वाहिशें सबकी है, इच्छाएँ हैं, वासनाएँ हैं, वो पाँच भाग में बटी हुई है, पाँच। देखने की वासना, सुनने की वासना, सूंघने की, रस लेने की, स्पर्श करने की। बस। छठी कोई चीज़ हमारे पास है ही नहीं। इतना बड़ा संसार इन्हीं पाँच के लिए बनाया है भगवान ने। ओ, इतना बड़ा खिलौना है हमारे लिए। खिलौना आप जानते हैं ना? अपने छोटे छोटे बच्चों के लिए माँ बाप पैसा खर्च करके खिलौना खरीदते हैं। गरीब, अमीर सब। अमीर लोगों के तो बड़े बड़े रूम होते हैं खिलौनों के, करोड़ों के खिलौने। भारत के ही नहीं, विदेश से मंगा मंगा के। क्यों? बच्चे को बेवकूफ़ बनाने के लिए। क्या मतलब? मतलब बच्चा उसमें उलझ जाए तो माँ अपना काम करे घर का, बाप भी अपना ऑफ़िस जाए, उसको भुलाने के लिए। एक दे दिया चट्टू, बच्चा उसको मुँह में डाले, पी रहा है, समझ रहा है, दूध पी रहा हूँ, बेवकूफ़ बन गया। तो ये छोटे छोटे खिलौने हम देते हैं अपने बच्चों को। भगवान इतना बड़ा है, अनंत कोटि ब्रह्मांड का राजा, तो उसने इतना बड़ा खिलौने का संसार बनाया है। बेटा खूब देखो, एक चीज़ से बोर हो जाओगे, रोज नई नई चीज़ देखो। देखो बड़े बड़े अमीर आदमी सारी दुनिया देखने के लिए दौरा करते रहते हैं हवाई जहाज़ से। अमेरिका गए थे, न्यूयॉर्क देखा, अच्छा अच्छा, रूस गए थे, जापान गए थे, आज सब जगह हो आए हैं। लेकिन कितना देखा आपने अमेरिका में, कितना देखेंगे आप? अरे एक शहर भी नहीं देख सकते आप जिस शहर में रहते हैं।
एक शहर में लाखों मकान हैं, लाखों मकानों में करोड़ों कमरे हैं, करोड़ों कमरों में अरबों प्रकार के सामान हैं, सब देखा है? और अगर देख भी ले, करोड़ों आँखें हो आपके, तो चंद्रलोक देखा, सूर्य लोक देखा, शुक्र लोक देखा, अनंत ब्रह्मांड है, कहाँ तक देखोगे? ये वासनाएँ कभी समाप्त नहीं होंगी देखने की। तो ये सब भौतिक माया का प्रपंच है, खिलौना, ये फैक्ट नहीं है। यानी हमारा आनंद यहाँ नहीं है। हम चाहते तो आनंद है, सब के सब एक राय है, कोई इसके खिलाफ बोलने को तैयार नहीं, सोचने को तैयार नहीं कि हमको आनंद नहीं चाहिए, हमको शांति नहीं चाहिए। अजी एक आदमी आत्महत्या करता है, क्यों? शांति के लिए, टेंशन से बच जाएँ, दुख से बच जाएँ, आनंद मिल जाए, छुट्टी हो जाए। प्रत्येक वर्ग अपने आनंद के लिए होता है। वेद में एक मंत्र है, बृहदारण्यकोपनिषद ने बड़ा सुंदर, नवा अरे पत्युः कामाय पति प्रियो भवत्यात्मनस्तु कामाय पति प्रियो भवति। नवा अरे जायायै कामाय जाया प्रिया भवत्यात्मनस्तु कामाय जाया प्रिया भवति। नवा अरे पुत्राणां कामाय पुत्रा प्रिया भवन्त्यात्मनस्तु कामाय पुत्रा प्रिया भवन्ति। नवा अरे वित्तस्य कामाय वित्तम प्रियम भवत्यात्मनस्तु कामाय वित्तम प्रियम भवति। नवा अरे पशूनां कामाय पशवः प्रिया भवन्ति, आत्मनस्तु कामाय पशवः प्रिया भवन्ति। नवारे ब्रह्मणः कामाय ब्रह्म प्रियम भवति, आत्मनस्तु कामाय ब्रह्म प्रियम भवति। नवारे क्षत्रस्य कामाय क्षत्रम प्रियम भवत्यात्मनस्तु कामाय क्षत्रम प्रियम भवति। नवारे देवानां कामाय देवाः प्रिया भवन्ति, आत्मनस्तु कामाय देवाः प्रिया भवन्ति। नवारे वेदानां कामाय वेदाः प्रिया भवन्ति, आत्मनस्तु कामाय वेदाः प्रिया भवन्ति। नवारे लोकानां कामाय लोकाः प्रिया भवन्ति, आत्मनस्तु कामाय लोकाः प्रिया भवन्ति। नवारे भूतानां कामाय भूतानि प्रियाणि भवन्ति, आत्मनस्तु कामाय भूतानि प्रियाणि भवन्ति। नवारे सर्वस्य कामाय सर्वं प्रियं भवति, आत्मनस्तु कामाय सर्वं प्रियं भवति।
आत्मा वारे द्रष्टव्य, श्रोतव्य, मंतव्य, निधिध्यासितव्यो मैत्री। बृहदारण्यकोपनिषद चार पाँच छ। इस मंत्र को अगर हम समझ ले और मान ले, आधी भगवत प्राप्ति हो जाए, आधा दुख चला जाए बिना कुछ किए। इसका क्या मतलब है? बड़ा सीधा सा मतलब है। हम किसी भी चीज़ को चाहते हैं तो उसके लिए नहीं, अपने लिए चाहते हैं, अपने सुख के लिए। पिताजी हमारे नहीं रहे तो पिता का सुख नहीं मिल रहा है, माताजी भी नहीं रहे, पति भी मर गया, बीबी भी मर गई, बेटा भी मर गया। और अगर ये नहीं मिला शुरू से और ये हमारे हम जब पैदा हुए उसके बाद ही माँ बाप मर गए। और हम हमसे किसी ने ब्याह तो किया ही नहीं, क्योंकि मैं कुरूप था, अपड़ गंवार था, इसलिए बाल बच्चे का सवाल ही नहीं। वो दुखी रहता है, काश हमारे भी बाप होता, हमारे माँ होती, हमारे बीबी होती, हमारे पैसा होता, हमारे अच्छे मकान होते, हमारी कोठी होती, हमारे क्यों? आनंद मिलता, आनंद, चैन चैन की बंसी बजाते। एक करोड़ हो जाए, वैसे आनंद ही आनंद है। हो गया एक करोड़। हाँ जी, लॉटरी खुल गई, हो गया। लेकिन अब एक करोड़ हमारी खोपड़ी में ऐसा बस गया कि इसको दो करोड़ कैसे करें। फिर प्लानिंग, फिर दो करोड़ करने का प्रयत्न शुरू किया और शेयर खरीदे, शेयर डाउन हो गया, मर गए। लेकिन ये सब कुछ क्यों, किस लिए चाहते हो? आनंद के लिए। बस एक उद्देश्य, इस बाप से आनंद नहीं मिलेगा। इस बाप ने, बदमाश ने अपनी सारी संपत्ति दूसरे के नाम लिख दी है, इसको गोली मार देंगे। अरे वही बाप तो है जिसकी गोद में चिपटने को परेशान हो रहे थे। हाँ जी, बड़ा बदमाश निकला, ये हमारा बेटा है। बस जिससे हमने आशा छोड़ दी, ये सुख नहीं दे रहा है, बस प्यार खत्म एक सेकंड में। दिन में दस बार आपका प्यार बीबी बच्चों में होता है, हटता है, होता है, हटता है।
डेली। लेकिन इतने बेहया है हम लोग कि डिसीज़न नहीं लेते कुछ। हमारी बात मान लिया, बाप ने, माँ ने, बीबी ने, पति ने। <laughs> बड़े अच्छे हैं। पाँच मिनट बाद दूसरी बात भी हमने रखी, नहीं माना। है, प्यार खत्म। अगर एक वाक्य बोल दिया भयानक पति ने, बीबी ने, तुम औरों से प्यार करते हो, हमको सब पता है। हेलो अबाउट टर्न, गाड़ी गलौज और इसको छोड़ देंगे, इसको गोली मार देंगे। <laughs> सब अपने सुख के लिए हम करते हैं और बेवकूफ़ बनाते हैं, हम तो तुम्हारा सुख चाहते हैं। जब तक भगवत प्राप्ति न हो जाएगी, नोट करो, तब तक हम दूसरे के लिए कुछ कर ही नहीं सकते, सोच भी नहीं सकते, करना तो बहुत दूर की बात। अब भगवत प्राप्ति अगर हो गई और वो आनंद मिल गया असली वाला, तो अब क्या करें? अब तो या तो कुछ ना करें और या तो दूसरे के लिए करें। अब अपने लिए कुछ करना बाकी नहीं रहा। आनंद मिल गया, बस छुट्टी। जैसे मक्खन होता है ना, उसमें टेम्परेचर दो तो बोलता है, ज़ोर ज़ोर से बोलता है। क्यों? उसमें पानी है, उस पानी को जलाता है। आग वो पानी की दुश्मनी है। और जब पानी जल गया मक्खन का और घी घी रह गया तो पट पट पट, बस अब नहीं बोलेगा। आप दिए जाओ टेम्परेचर, घी जल जाएगा, बोलेगा नहीं। लेकिन अगर कच्ची रोटी डाल दो उसमें आटे की, फिर बोला। अब क्यों बोला जी? अब रोटी को पकाने के लिए बोला, अपने पकने के लिए नहीं बोला। ऐसे ही महापुरुष लोग और स्वयं भगवान भी सब प्रकार का कर्म करते हैं। काम का, क्रोध का, लोभ का, मोह का, ईर्ष्या का, द्वेष का, सारे ब्रह्मांड का प्रलय, करोड़ों मर्डर करते हैं अर्जुन, हनुमान, लेकिन अपने लिए नहीं। उनको तो मिल चुका जो मिलने वाली वस्तु थी, आनंद।
लेकिन हम लोग सुन तो लेते हैं, मानते नहीं। अगर मान ले तो संसार में ड्यूटी करें, अटैचमेंट न करें। आइडिया कौन, किसकी माँ, किसका बाप, किसका बेटा, सब अपने अपने सुख के लिए है। इनका काम कर दो, इनकी इच्छा पूरी कर दो, हाँ, प्यारे प्यार ले लो। इनकी इच्छा पूर्ति में 50% कमी कर दो तो प्यार का टेम्परेचर भी 50% डाउन हो गया। और इनके स्वार्थ की सिद्धि बिल्कुल न करो, प्यार खत्म। तो आपको बताया गया कि उस आनंद प्राप्ति के हेतु दो प्रकार के सिद्धांत अनादिकाल से चल रहे हैं। क्यों? इसलिए कि इस मय के अतिरिक्त तो दो ही तत्व बचे हैं, एक भगवान, एक माया। तीसरा कोई तत्व है ही नहीं, तो तीसरा कोई बात हो ही नहीं सकता। या तो हम भगवान में आनंद ढूंढेंगे या तो माया में आनंद ढूंढेंगे। आनंद ढूंढना पड़ेगा और जब तक न मिल जाएगा प्रत्येक क्षण ढूंढना पड़ेगा, क्योंकि हम एक क्षण को अकर्मा नहीं रह सकते। और हम नित्य तत्व है, इसलिए हम अनंत बार पॉइजन खा के शरीर छोड़ें, हम नहीं मरेंगे। हम सनातन हैं। पॉइजन खा के मरने का दंड अलग भोगेंगे, छुट्टी नहीं मिलेगी। हमने जिस लिए जहर खाया था कि छुट्टी मिल जाए, <laughs> छुट्टी नहीं और मुसीबत मोल ले लिया हमने। भगवान के कानून का उल्लंघन किया। हमारे संसार में भी आत्महत्या करने वाले या प्लान बनाने वाले को दंड मिलता है। तुमको शरीर दी इसलिए नहीं दिया है कि तुम उसको बर्बाद करो। तो उस आनंद को पाने के लिए इस संसार का तो हमने बहुत अनुभव किया, इस जन्म का तो सब स्मरण है ही, और जन्मों में भी ऐसे ही अनुभव किया था। यही संसार सदा से है, कोई अंतर नहीं है। यही पृथ्वी, यही जल, यही तेज, यही वायु, यही आकाश, सतयुग में भी, त्रेता में भी, द्वापर में भी, सर्वत्र सर्वदा यही हमको मिला था और जन्मों में भी। और ऐसे ही गलती हमने पहले भी की थी कि संसार में आनंद है, हमको नहीं मिला, ये बात अलग है।
हमारी माँ बाप बेटा सब खराब है, हमारी किस्मत खराब है, लेकिन संसार में आनंद है। क्योंकि सब भाग रहे हैं इसी ओर? क्योंकि ये प्रत्यक्ष है। नंबर दो रीजन, प्रत्यक्ष है, भगवान तो दिखाई नहीं पड़ता। वो तो हम संतों से सुनते हैं, पुस्तकों में पढ़ते हैं, बस। यद्यपि हम उसी में रहते हैं, भगवान में हमारा निवास है। आनंद सिंधु मध्य तव बासा, और बिनु जाने कत मरसी पियासा। पानी महमीन पियासी, सुन सुन मोही आवती हसी। कबीर दास ने लिखा है कि मछली पानी में ही रहती रहती है और प्यासी है। ये इम्पॉसिबल, भला भला कोई पानी में रहे और प्यासा रहे। हाँ, हम भी आनंद सिंधु श्री कृष्ण के भीतर निवास करते हैं। यस्याक्षरम शरीरम, वेद कह रहा है सुबालोपनिषद सात एक, मैं भगवान का शरीर हूं, ये आत्मा। जैसे इस आत्मा का ये शरीर है पंच महाभूत का, ऐसे आत्मा भी परमात्मा का शरीर है। जैसे ये शरीर के भीतर मैं आत्मा हूं, ऐसे परमात्मा के भीतर आत्मा रहती है, लेकिन आनंद नहीं मिलता। अतएव वेदों के द्वारा, शास्त्रों के द्वारा विचार किया गया, ये क्यों नहीं मिल रहा है आनंद? हम उसी में निवास करते हैं और फिर भी आनंद नहीं मिल रहा है। हाँ, ये माया नाम की एक जड़ शक्ति है जो अनादिकाल से हमारे ऊपर अधिकार किए है। उसके कारण हमने अपने स्वरूप को भुला दिया। मैं आत्मा हूं, ये फीलिंग है तो, लेकिन प्रैक्टिकल में भूल गए। ध्यान दो, बहुत ध्यान दो इस पॉइंट पर। ये फीलिंग तो है, मैं हूं, अंदर मैं हूं, जो कल मैं बंबई में था, वही मैं आज यहाँ हूँ। जो मैं रात को सपना देख रहा था, वही मैं हूँ। <coughs> आज उसका मैं चला गया और शरीर जलाने जा रहा है, मर गया हो। ये मैं को हम सदा सर्वत्र रियलाइज़ करते हैं, महसूस करते हैं। एक सेकंड को नहीं भूलते। मैं मैं मैं। लेकिन मैं का जो आनंद है, उसकी जगह शरीर का आनंद देते हैं। <laughs> बस इतनी सी गलती है। ये संसार पंच महाभूत का है। ये इंद्रियाँ, ये मन, ये सब पंच महाभूत की हैं। तो शरीर के लिए भगवान ने संसार बनाया है, आत्मा के लिए अपने आप को। अलग अलग देखो, आँख से देखने का काम करना है, कान से सुनने का। अब आँख में पट्टी बाँध के कान से देखने की कोशिश करे कोई करोड़ कल्प तो पागल है। यही हमने किया। अपने को रियलाइज़ तो करते हैं कि भीतर मैं हूँ, मूर्ख भी। लेकिन इस मैं का मेरा कौन है? यह मिस कर गए, भूल गए। और शरीर के मेरे को देकर मैं को मेरा प्राप्त करना चाहते हैं। आनंद मैं का और दे रहे हैं शरीर का जगत। इसलिए तमाम संसार मिला अनंत जन्मों में। अरे हम स्वर्ग जा चुके हैं अनंत बार, दो चार बार नहीं। लेकिन आनंद तो वहाँ है ही नहीं, मिले कैसे? चक्रधरोपि सुरत्वम सुरत्वलाभे सकल सुरपतित्वम। गरुड़ पुराण, जो पृथ्वी भर का सम्राट है वो स्वर्ग जाना चाहता है, वहाँ का सुख। और जो स्वर्ग में पहुँच गया तो वो इंद्र बनना चाहता है। किसी के अंडर में रहना पसंद नहीं। और जब इंद्र बन गया तो वो Brahma का पद चाहता है। सुरपतिर ब्राह्मम पदम याचते। सब दुखी है। एक सा दुख है सबको।
जैसे हजारपति लखपति बनने के लिए परेशान है, ऐसे ही लखपति करोड़पति बनने के लिए परेशान है, ऐसे ही करोड़पति अरबपति बनने को। सबको एक सा दुख है, एक सा। देखने का अंतर है। अरे इसको क्या दुख होगा जी, ये तो प्राइम मिनिस्टर है। अरे सबसे बड़ा दुख तो प्राइम मिनिस्टर को है जो 24 घंटे सोचता रहता है कोई मार न दे, कहीं मर न जाऊं। इतना डिफेंस लगा है। अरे तो ये भी कोई ज़िंदगी है, इतने लोगों के बीच में रहो 24 घंटे, अकेले कहीं जा नहीं सकते। मनुष्य तो आज़ादी चाहता है। देखो जब आप लोग अकेले होते हैं बिना शादी किए, हाँ कहाँ घूम रहे हैं, रात को आ रहे हैं, या ब्याह हुआ बस बीबी कहती है पांच बजे ऑफिस की छुट्टी हुई, कहाँ गए थे? अरे कहीं गए थे जी, हाँ कहीं गए थे, ब्याह करके आए हो, उत्तर दो। नहीं मैं भी कहीं जाऊंगी, तो फिर तुमको लगेगा कहाँ गई थी, क्यों गई थी। ले लो, हो गया बंधन बेचारे को एक का। और जिसके ओर हजार आदमी है प्राइम मिनिस्टर के डिफेंस में, वो बेचारा कहीं कुछ जा ही नहीं सकता सिवा अपने मकान के बाथरूम और लेटरिन में, अकेले कभी रह ही नहीं सकता बेचारा। और फिर डिफेंस वालों ने ही मार दिया है पिछले कई प्राइम मिनिस्टरों को तमाम दुनिया में, तो इसलिए उनका भी क्या विश्वास किया जाए। आज वो हमारे हैं, कल हम ही को मार दे। और फिर इतने सारे जो हमारे जनतंत्र में मंत्री हैं, हर एक के खुशामद, वो नाराज हो गया, अरे अब क्या होगा, वो अगर हम लोगों को छोड़ देगा हमारी पार्टी के खिलाफ तो हमारी गवर्नमेंट चली जाएगी। और आजकल खास तौर से जो भानुमति की गवर्नमेंट बनती है उसमें तो बेचारे की क्या मुसीबत है, अपने मन से कुछ कर ही नहीं सकता पीएम। उसकी पार्टी में विरोधी पार्टी के लोग भी हैं, वो कहते हैं ऐसा करोगे तो फिर हम समर्थन वापस ले लेंगे। अरे नहीं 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 मत लो भैया। <laughs> सब दुखी है, हमसे अधिक दुखी है वो।
एक भिखारी भीख मांग कर दो रोटी खा करके फुटपाथ पर खर्राटे में सोता है और एक खरबपति नींद की गोली खा के सोता है। नींद नहीं आती। तो आपको बताया गया कि भगवान में ही आनंद है, अथवा यूँ बोलो, भगवान ही आनंद है। उसको प्राप्त करना है, लेकिन वो इंद्रिय मन बुद्धि से ग्राह्य नहीं है। हाँ वो जिस पर कृपा कर देता है, वो भगवान को जान लेता है, पा लेता है, बड़े आराम से पा लेता है। अब उसकी कृपा के विषय में विचार किया गया तो मालूम हुआ उसकी कृपा किसी आधार पर आधारित होगी, क्योंकि कुछ पर हुई है कृपा और हम लोगों पर नहीं हुई। तो इसका मतलब भगवान में कोई विषम दर्शित तो होगा नहीं, क्योंकि भगवान का न कोई दुश्मन है, न कोई दोस्त है। समोहम सर्वभूतेषु न मे द्वेष्योस्ति न प्रिया। भगवान ने कहा है ना गीता में, न मेरा कोई दुश्मन है, न मेरा कोई दोस्त है। मैं अन्याय क्यों करूँगा? कोई जज अगर दोनों पक्ष वालों में कोई भी उसका रिश्तेदार न हो, संबंधी न हो, परिचित न हो तो वो जो न्याय की बात समझ में आएगी, वो फैसला कर देगा। और अगर उसमें से एक जीजा का लड़का है, एक साले का लड़का है तो हो गया बंटा ढार। तो भगवान तो केवल न्यायाधीश हैं। उनके यहाँ कोई न छोटा है, न बड़ा है। सबके प्रति सब पर मोरी बराबर दाया। देखो, बारिश होती है जो बरसात में तो वो एक सी होती है सब जगह, पृथ्वी के ऊपर। लेकिन बीज जैसा होता है, पेड़ वैसा पैदा होता है। एक बबूल का पेड़ होता है कांटेदार, एक फूल का पेड़ होता है, चंदन का पेड़ होता है, एक गेहूँ चावल का होता है।
ये अंतर क्यों है? ये भगवान के कारण नहीं है, ये बीज के कारण है। ऐसे ही तमाम जन्मों से हम लोगों ने जो अच्छे बुरे कर्म किए हैं, उसके अनुसार हम अनेक योनियों में, अनेक शरीरों में घूम रहे हैं। इसमें भगवान कुछ प्लस माइनस नहीं करता, वो तो न्यायाधीश है। हमारे संसार में अगर हमें किसी से कुछ चीज़ चाहिए तो उसके तीन उपाय होते हैं। क्या क्या? या तो सामान चुरा ले। एक नौकर होता है आपके घर में, और वो दो साल, तीन साल, चार साल से नौकरी कर रहा है, ईमानदार है, आपको विश्वास है उस पर, और एक दिन रात को उसने सामान सब आपका बटोरा और गायब हो गया, चुरा लिया। क्योंकि आप उसको खाली पे देते हैं, उसके पाँच छह बच्चे हैं, वो उससे काम नहीं बनता। और दूसरा रास्ता है डाका। रिवॉल्वर दिखाया, आप जेवर रख दो वरना लो भैया। तो ये दो तरकीबें तो भगवान के यहाँ चलेंगी नहीं, क्योंकि भगवान तो सर्वव्यापक और सर्वांतर्यामी है। चोरी कैसे करेंगे आप? आप चोरी की प्लानिंग करेंगे तो ही वहाँ उसको मालूम हो जाएगा। प्लानिंग, क्योंकि आपके अंदर बैठा है, आपके बगल में, और डाका तो आप डाल नहीं सकते क्योंकि उसके बराबर ही कोई नहीं है, उससे बड़ा कौन है? डाका तो डालने वाला बड़ा होता है ना, बलवान होता है। तो फिर आपका तीसरा उपाय क्या है? मांग लो, मांग लो। गरीब लोग क्या करते हैं? मांगते हैं भीख, क्योंकि अगर वो होटल के अंदर घुस के रोटी लेके भागे तो पिट जाएँगे, और चोरी नहीं कर सकते, वहाँ भी सब जगह खड़े हैं उनके नौकर चाकर। तो खड़ा होके वो माँगता है बेचारा। तो संसार वाले तो स्वार्थी है, देते भी है, नहीं भी देते, लेकिन भगवान के यहाँ ऐसा नहीं है। मांगा और मिला।
लेकिन मांगने के लिए हृदय निर्मल होना चाहिए। ठीक ठीक मांगो। अगर किसी का पेट भरा होता है और वो माँगता है, मैं भूखा हूँ तो उसकी आवाज़ और तरह की होती है। और जब सचमुच भूखा होता है और माँगता है तो वो आवाज़ और तरह की होती है। तो जब हमको विश्वास नहीं होता भगवान पर तो हम लोग बोलते हैं मंदिर में, तुम्हें माता च पिता त्वमेव त्वमेव बंधुश्च सखा त्वमेव। क्या मतलब? कुश्ती लड़ रहे हो भगवान से आगे? ऐसे ही मांगा जाता है। इसलिए ऐसा मांगते हैं कि विश्वास है कि वो देंगे तो है ही नहीं। चलो बोल दो। थाली परोसते हैं मंदिरों में, अपने घर में भी आप लोग, और थोड़ी देर आँख मूंदते हैं। जिसको मंत्र वंत्र याद है, मंत्र भी बोलता है। बस एक सेकंड, दो सेकंड, उसके बाद आँख खोला और खाने लगे। किसी ने आँख खोलने के बाद इस भावना से देखा कि कहाँ खाया है, कौन सी चीज़ खाई है, रोटी भी नहीं टूटी है, चावल भी वैसे ही रखा है, कहीं उंगली के निशान भी नहीं है, नहीं खाया। तो फीलिंग हो। ये फ़िज़िकल रिश्तेदार अगर किसी दिन नहीं खाते गुस्से में, आपका पति, आपका बेटा तो आप भी खाना नहीं खाते, अरे वो बिना खाए चले गए। और भगवान ने नहीं खाया, आप सोचते ही नहीं जी तुरंत। क्यों? विश्वास है परसेंट परसेंट वो खाएँगे नहीं। तो ये मंत्र क्यों बोल रहे हो? ये पानी क्यों ऐसे डालते हो? ये आँख क्यों मूंदते हो? भगवान को धोखा देते हो। ऐसे ही हम लोग मांगते हैं। महाराज प्रेम दे दो, दर्शन दे दो, आनंद दे दो। तो भगवान कहते हैं, ये नहीं चलेगा, संसार में चलता है। किसी को बेवकूफ़ बना करके उससे सामान ले लो, हमारे यहाँ नहीं चलेगा। ठीक ठीक मांगो। तो ठीक ठीक मांगने के विषय में तीन मार्ग बताए गए, कर्म, ज्ञान, भक्ति। उसमें कर्म का निरूपण किया गया और वेदों शास्त्रों के द्वारा बताया गया कि अगर विधिवत कर्म हो तो स्वर्ग मिलेगा, अगर एक भी गड़बड़ी हो गई विधि में तो दंड मिलेगा।
अरे छोटे मोटे की बात नहीं, मनु जो हमारे सबसे पहले पुरखे हैं, जिससे मनुष्य कहलाते हैं हम, उनमें कर्मकांड में थोड़ी सी त्रुटि हो गई तो पुत्र के बजाय पुत्री हुई उनको इला। काशी नरेश पौंड्रक अपने को वासुदेव कहता था। उसने श्री कृष्ण को मरवाने के लिए प्रयोग किया, विधि में त्रुटि हो गई, वही मर गया। हिरण्यकशिपु ने अपने पुरोहित से तांत्रिक प्रयोग करवाया कि प्रहलाद मर जाए, वो पुरोहित ही मर गया, प्रहलाद नहीं मरा। और वृत्रासुर को तो हमने कल आपको बताया ही था कि एक स्वर की त्रुटि से <laughs> वृत्रासुर मारा गया। और अगर कोई कर भी ले तो उससे ना भगवान मिलेंगे, ना दुख जाएगा। अरे भाई, दो ही चीज़ तो हम चाहते हैं, दुख सदा को चला जाए, आनंद सदा को मिल जाए। दो में एक भी चीज़ नहीं होगी, क्योंकि स्वर्ग में भी माया का आधिपत्य है, ब्रह्मलोक तक। और गीता भी यही कहती है, लेकिन कल बताएँगे। बोलिए लाडली लाल की। बोलिए श्यामा श्याम सरकार की। अब आप लोग सावधान हो जाएँ। मैं Kaun Mera Kaun, इन दो प्रश्नों को हल करना है। अनंत जन्म बीत गए, क्योंकि हम अनादि हैं और एक क्षण को भी हम अकर्मा नहीं रह सकते। अतएव प्रतिक्षण इन्हीं दो प्रश्नों के हल करने में लगे हैं। किंतु अब तक हमने इन दोनों प्रश्नों को हल नहीं किया। भगवान अनंत बार आए, संत अनंत बार मिले, सबने समझाया, हमने सिर हिलाया कि हम समझ गए, लेकिन नहीं समझे। हम कौन हैं? इस प्रश्न के उत्तर में शास्त्रों वेदों का अवलंब लेना पड़ेगा। हमने भी लिया। शास्त्रों वेदों ने कहा कि एक तुम हो और दो और हैं, एक ब्रह्म एक माया। तुम ब्रह्म की शक्ति हो। ब्रह्म की तीन शक्तियाँ हैं, एक पराशक्ति, एक जीव शक्ति, एक माया शक्ति। तो शक्ति होने के कारण हमको भगवान का अंश कहा जाता है। और अंश भी कैसा? तटस्थ, क्योंकि उभय कोटा व प्रविष्टत्वात् हम पराशक्ति युक्त श्री कृष्ण के भी अंश नहीं है और माया शक्ति युक्त श्री कृष्ण के भी अंश नहीं है, लेकिन हम श्री कृष्ण के समान चेतन हैं, माया जड़ है। तो भगवान और माया के बीच में हमारा स्थान है, इसलिए हम तटस्थ कहे जाते हैं। और भगवान के अंश होने का प्रमाण वेद शास्त्र का तो है ही, प्रत्यक्ष प्रमाण भी है। क्या हम भगवान को ही चाहते हैं, उनको ही मेरा मानते हैं, फिर क्या झगड़ा है? झगड़ा यह है कि हम पराशक्ति युक्त ब्रह्म के अंश नहीं है, जीव शक्ति विशिष्ट श्री कृष्ण के अंश हैं और माया के अधीन हैं। इसलिए भगवान को चाहते हैं किंतु प्रयत्न उल्टा करते हैं। ध्यान दो, प्रयत्न विपरीत करते हैं। हम ये तो कहते हैं कि जाना है पश्चिम की ओर, लेकिन जाते हैं पूर्व की ओर, अज्ञान के कारण। ज्ञान है और अज्ञान का कार्य करते हैं। कितना बड़ा आश्चर्य है। ज्ञान है। क्या ज्ञान है? हम आनंद चाहते हैं। केवल आनंद, प्रतिक्षण आनंद। मनुष्य ही नहीं, समस्त जीव जो मायाधीन है, केवल आनंद ही चाहता है और उसी के लिए प्रतिक्षण प्रयत्न कर रहा है। क्यों? इसलिए कि भगवान और आनंद <clears throat> दोनों एक हैं। ये तो लोग समझाने के लिए बोल देते हैं कि भगवान में आनंद है। <clears throat> वेद कहता है ऐसा नहीं है। आनंदो ब्रह्मेति, आनंद ही ब्रह्म है, भगवान है। तैत्तिरीयोपनिषद तीन छह। और रसो वै सह, वो आनंद है। ये नहीं लिखा है वेद ने कि रसो वै तस्मिन, उसमें आनंद है, ऐसा नहीं। दो सात तैत्तिरीयोपनिषद। स एष रसानाम रसतम परम, छांदोग्योपनिषद एक एक तीन। वो आनंद है। ये वेद कह रहे हैं। आनंदम ब्रह्मणो विद्वान, तैत्तिरीयोपनिषद दो चार दो नौ। ब्रह्मोपनिषद भी कहता है आनंदम ब्रह्मणो विद्वान। शांडिल्योपनिषद भी कहता है दो एक आनंदम ब्रह्मणो विद्वान। विज्ञानमयादन्योन्तर आत्मा आनंदमय, दो पांच तैत्तिरीयोपनिषद। एष ह्येवानंद याति कप्राण्यात को हेवान्यात यदेश आकाश आनंदो न स्यात्। दो सात तैत्तिरीयोपनिषद। विज्ञानमानंदम ब्रह्म तीन नौ अट्ठाईस।
विज्ञानम आनंदम ब्रह्म महोपनिषद दो नौ। ये सब वेद मंत्र कह रहे हैं। वो आनंद है। और भागवत भी कह रही है, आनंद मात्र विकल्प विद्ध वर्जा तीन नौ तीन। आनंद मूर्ति मजहा दति दीर्घ तापम दस अड़तालीस सात। केवलानुभवानंद स्वरूप सर्व बुद्धि दृक दस तीन तेरह। सत्य ज्ञानानंतानंद मात्रैक रस मूर्तया दस तेरह चौवन। वो आनंद है, वो रस है, वो सुख है। कठरुद्रोपनिषद सत्ताईस, रसम लब्ध्वा सुखी भवत। वो रस है, वो सुख है, वो आनंद है। अगर हम मानेंगे उसमें आनंद है तो फिर भगवान और हो जाएगा, आनंद और चीज़ हो जाएगी। जैसे इस मकान में हम बैठे हैं तो हम अलग है, मकान अलग है। देखो, रसगुल्ले में दो चीज़ होती है ना, एक रस, एक गुल्ला। छेने वाला गुल्ला और चीनी के तरल रस में डुबो दिया तो रसगुल्ला हो गया। ऐसा नहीं है भगवान। भगवान ही आनंद है, चाहे आनंद कहो, चाहे भगवान कहो। हम उसके अंश हैं, इसलिए आनंद ही चाहेंगे, चाहना पड़ेगा। और क्योंकि एक क्षण को अकर्मा नहीं रह सकते, देहवान न कर्मकृत छह एक चौवालीस। इसलिए प्रतिक्षण उसी आनंद प्राप्ति के लिए ही प्रयत्न करना पड़ेगा, मजबूरी है। और किया। लेकिन जैसा हमने बार बार कहा है कि प्रयत्न उल्टा हुआ, प्रयत्न सही नहीं हुआ तो फिर शास्त्रों वेदों का अवलंब किया गया। वो ब्रह्म, वो भगवान जिसके हम अंश हैं, वो क्या है? उसको जानना होगा। उसको जानकर, उसको पाकर ही हम आनंद सिंधु बनेंगे, अर्थात आनंद प्राप्त करेंगे। आनंद सिंधु बनेंगे का मतलब ये नहीं भगवान बनेंगे। <clears throat> भगवान वाला आनंद हमको भी मिल जाएगा सदा को। भगवान की बहुत सी परिभाषाएँ हैं, अनंत। लेकिन एक तो मैंने आपको बता दी कि आनंद है। दूसरी परिभाषा बड़ी इंपॉर्टेंट है, उसको समझे रहो। यतो वायुमान भूतानि जायन्ते ये न जातानि जीवंती यत प्रयंती अभिसंविशंति। तैत्तिरीयोपनिषद तीन एक, जिससे संसार बनता है, जिससे संसार की रक्षा होती है, जिसमें संसार का लय होता है, उसको ब्रह्म, भगवान, परमात्मा आनंद कहते हैं। सो कामयत बहुश्याम प्रजा ये ये स तपो तप्यत, सा तपस्तत्वा इदग्वम सर्वमसृजत यदिदं किंच तत्सृष्ट्वा तदेवानुप्राविशत तदनुप्रविश्य सत्य त्यच्चा निरुक्तम चानुरक्तं च निलयनम चा निलयनं च विज्ञानम चा विज्ञानं च सत्यं चानृतं च सत्यम अभवत। तैतरीयोपनिषद दो छ। भगवान ने इच्छा की। नोट कीजिए, भगवान इच्छा करते हैं। जो ये कहते हैं भगवान कुछ नहीं करते, यानी ब्रह्म, उनको बता दो ये वेद मंत्र है। तैत्तिरीयोपनिषद। तस्माद वाये तस्मादात्मन आकाश संभूता आकाशाद वायु वायु अग्नि अग्निरापा अद्भा अद्भ्या पृथ्वी पृथिव्या औषधया। तैत्तिरीयोपनिषद दो एक। और ये नारायणोत्तर उपनिषद में भी मंत्र है। अर्थात ये सारा संसार भगवान से प्रकट हुआ है, पैदा हुआ है। यश्च विश्वम सृजति विश्वम बिभर्ति विश्वम भुंगते स आत्मा शांडिल्योपनिषद दो एक, जिससे विश्व उत्पन्न हो वो ब्रह्म है। आनंदादेव खल विमान भूतानि जायन्ते। क्लियर वेद मंत्र कह रहा है, आनंद से ही संसार उत्पन्न हुआ।
अजलानित शांत उपासित। छांदोग्योपनिषद तीन चौदह एक। तदैक्षत छांदोग्योपनिषद छह दो तीन। स ऐक्षत ऐतरोपनिषद एक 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 तीन, एक तीन एक। स ईक्षान चक्रे प्रश्नोपनिषद छह तीन। स ऐक्षत बृहदारण्यकोपनिषद एक दो पांच। ऐसा माया नारसिंही सर्वमिदम सृजति सर्वमिदम रक्षति सर्वमिदम संघरति तस्मान माया मेताम शक्तिम विद्यात। नृसिंहतापनीयोपनिषद तीन एक। ये तमाम वेद मंत्र कह रहे हैं। और वेदांत में जब प्रश्न किया पहला ब्रह्म सूत्र अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा कि ब्रह्म क्या होता है, भगवान क्या होता है, किसे कहते हैं, तो दूसरा सूत्र बना दिया, जन्माद्यस्य यतः, जिससे संसार उत्पन्न हो, जिससे संसार की रक्षा हो, जिसमें संसार का लय हो, उसका नाम ब्रह्म। एक एक दो। और भागवत में भी जन्माद्यस्य यतोन्मयादितरतश्चार्थे स्वभिज्ञ स्वराट, प्रारंभ में ही। तो इस संसार का बनाने वाला, प्रकट करने वाला, और आपको हमने बार बार बताया है, भूलेंगे नहीं कि कुछ नया नहीं बनाया भगवान ने, ये प्रकट किया है। सूर्या चंद्र मसौ धाता यथा पूर्वम कल्पयत, पांच सात नारायणोपनिषद। जैसा पहले संसार था वैसे ही प्रकट कर दिया। प्रजा सृज यथा पूर्वम, तीन नौ तैतालीस, जैसा पहले था ठीक उसी प्रकार प्रकट कर दिया। और पहला कैसे था? अपने अपने कर्म के अनुसार जैसा था। और कर्म भी अनादि, जन्म भी अनादि। वेदांत में डिटेल में इसका निरूपण किया गया है। दो एक चौतीस, दो एक पैंतीस में।
तो भगवान की अनंत परिभाषाएँ हैं, प्रमुख है, वो आनंद है और सृष्टि आदि करता है। कोई महापुरुष सृष्टि नहीं करता। और बाकी तो अनंत गुण है, अनंत शक्तियाँ हैं और सब नित्य हैं। लेकिन भगवान के जो दो स्वरूप हैं, उसमें एक स्वरूप में सब शक्तियाँ प्रकट नहीं होती। ब्रह्म में अव्यक्त शक्तिक ब्रह्म कहलाता है और सगुण साकार भगवान श्री कृष्ण में सब शक्तियाँ प्रकट होती हैं, ये भेद है। ब्रह्म में भी सब शक्तियाँ हैं। बार बार मैंने आपको एग्ज़ाम्पल देकर समझाया है। प्रकट नहीं होती, वो बोरे में रहने वाले गेहूँ में, वो डाल, पत्ते, फल सब है, लेकिन वो प्रकट नहीं होते। प्रकट होने वाला स्वरूप श्री कृष्ण का है। हम इसीलिए बोलते हैं कि हम श्री कृष्ण के अंश हैं, इसलिए श्री कृष्ण को ही चाहते हैं, यानी आनंद ही चाहते हैं। इसलिए वाल्मीकि जी ने चैलेंज किया। कितना बड़ा चैलेंज। लोके नहीं सविद्येत जो न Ram मनुव्रत। संसार में एक ही प्राणी ऐसा नहीं है जो हमारे Ram का भक्त न हो, क्योंकि आनंद के सब भक्त हैं और आनंद ही Ram है, Krishna है, तो सब Ram कृष्ण के भक्त हैं। अब वो नहीं प्राप्त कर सके, कोई रीजन हो, लेकिन चाहते हैं उन्हीं को, उन्हीं के लिए प्रतिक्षण प्रयत्नशील हैं। उनको पाने के लिए जो साधन हमारे पास हैं वे सब माइक हैं। इसलिए वेदों ने कहा तुमको कुछ करना है, तब उनकी कृपा होगी, तब वे अपनी शक्ति देंगे इंद्रिय मन बुद्धि में, तब तुम इंद्रिय मन बुद्धि से उनको प्राप्त कर सकोगे, तब माया का अत्यंताभाव होगा और आनंद की प्राप्ति होगी सदा के लिए। अतएव जो कुछ करना होगा उस पर विचार किया गया। तो तीन ही चीज हम कर सकते हैं, सत्य आनंद के अंश होने के कारण कर्म, ज्ञान, प्रेम। तो कर्म पर विचार किया गया तो पता चला वेदों शास्त्रों के द्वारा कि कर्म अगर विधिवत करो, एक एक शब्द पर ध्यान दो, विधिवत, एक मंत्र के, एक शब्द के, एक अक्षर के, एक स्वर में गलती हो जाए तो यजमान का सर्वनाश हो जाएगा। इतने कड़े नियम हैं। जैसे संसार के लोग होते हैं ना, ऐसे ही देवता लोग हैं। वो हमारे ही भाई हैं। जैसे कोई साहब को उसका नौकर चाय पिलाता है, खाना खिलाता है, अब वो खाने में चीनी की जगह नमक डाल दे, चाय को देते समय चाय गिर जाए थोड़ी सी उसके हाथ पर, तो साहब क्या कहता है, निकल जा। हो, अरे साहब मैं 20 साल से आपकी सर्विस कर रहा हूं, कोई मैंने जान के डाला है क्या आपके ऊपर? है, बहस करता है, कोई क्षमा नहीं करता संसार में। ऐसे देवता लोग हैं, उनके सब नियम हैं, कायदे हैं। कौन देवता क्या कपड़ा पहनता है, क्या खाता है, हर चीज अलग अलग है सबकी, वैसे ही करना पड़ेगा। जरा सा गड़बड़ किया तो दंड मिलेगा। और अगर विधिवत कभी कोई कर ले तो स्वर्ग मिलेगा। वहां भी माया, वहां भी अज्ञान, वहां भी दुख, वहां भी काम क्रोध लोभ मोह, और वहां भी लिमिटेड सुख, सीमित सुख, और कुछ दिन के लिए ही। तो क्यों जी भगवान ने वर्णाश्रम धर्म की बड़ी तारीफ की है और कहा है कि श्रुति स्मृति ममैवाग्ये यस्त उल्लंघ्य वर्तते आज्ञोच्छेदी मम द्वेषी। अगर वर्णाश्रम धर्म को कोई छोड़ेगा तो मेरा दुश्मन है, मैं दंड दूंगा। मैंने बनाया है वर्णाश्रम धर्म। चातुर्वर्ण्यम मया सृष्टम। अर्जुन, ये चार वर्ण जो बनाए हैं हमने बनाए हैं, इसका उल्लंघन नहीं होना चाहिए। और ये आ, मेरी भक्ति करने वाले इसका उल्लंघन करेंगे तो दंड मिलेगा। तो क्यों जी, अगर हम आपकी भक्ति करेंगे तो आपकी एक शर्त है। क्या? एव तमेव शरणं गच्छ मामेकम शरणं व्रज अनन्याश्चिंतयन्तो माम अनन्य चेता सततम सर्वभावे न भारत। एक मेरे में ही मन रहे, फिर देवताओं में मन करेंगे तो तो अनन्य नहीं रहेंगे।
तो भगवान ने कहा हाँ हाँ ठीक कहते हो। देखो ऐसा है कि आज्ञा एवं गुणान दोषान मया दिष्टान स्वकान धर्मान संत्यज्य सर्वान माम भजेत सच सत्तम। ग्यारह ग्यारह, बत्तीस। ऐसा है मेरा कानून कि अगर वर्णाश्रम धर्म का त्याग करके केवल मेरी शरण में आ जाए तो मैं बड़ा प्रसन्न होऊँगा, फिर दंड नहीं दूँगा। और अगर वर्णाश्रम धर्म को त्याग करके मनमाना हो जाए, उच्छृंखल तो दंड दूँगा। हाँ हाँ तो त्यक्त्वा स्वधर्मम चरणाम्बुजम Hare भजन पक्वोथ पते ततो यदि। नारद जी कहते हैं, अगर कोई धर्म वर्म को छोड़ के और भगवान की शरण में जाए और बाई चांस उसका पतन हो जाए बीच में तो भगवान संभाल लेते हैं। इसलिए डरो मत। ये तो जब बच्चा चलना सीखता है तो बार बार गिरता है पहले। एकदम दौड़ने नहीं लगता कोई। पहले घुटने के बल चलेगा, फिर धीरे धीरे खड़ा होना सीखेगा, फिर लटपटाते चलेगा, फिर दौड़ने लगेगा। तो ऐसे ही अगर पतन होता भी है तो इससे घबराओ नहीं। एक पाँच सत्रह। ये वर्णाश्रम धर्म इतना लंबा चौड़ा लिखा है वेदों ने, स्मृतियों ने, Mahabharat ने। हाँ यशा श्रियामेव परिश्रम परो, वर्णाश्रमाचार तपश्रुतादिषु। ये लोग महामूर्ख हैं जो वर्णाश्रम धर्म का पालन करते हैं। क्यों? क्या मिलेगा इससे? यशा प्रतिष्ठा होगी, नाम होगा, संसार मिलेगा खूब सारा, वैभव अरबपति बनेंगे अगले जन्म में। इसी के लिए, अरे संसार मिलेगा वो तो और हानिकारक है। भगवान तो कहते हैं, मैं जिस पर कृपा करता हूँ, संसार छीन लेता हूँ। तम भ्रंशयामि संपद्यो जस्य चेच्छा मनुग्रहम मैं जिस पर कृपा करता हूँ, संसार छीन लेता हूँ।
यस्याहमनुगृह्णामि हरिष्ये तद्धनम शनई। मैं जिस पर कृपा करता हूँ, उसका वैभव छीन लेता हूँ। इसीलिए कुंती ने वर मांगा था। विपद संतु न शश्वत तत्र तत्र जगत गुरु भवतो दर्शनम यत्स्याद पुनर्भव दर्शनम। जन्मैश्वर्य श्रुत श्रीभिरेधमान मद पुमान। नैवार्हत्यभिधातुम वै त्वाम किंचन गोचरम। एक आठ पच्चीस, एक आठ छब्बीस। हे भगवान, श्री कृष्ण के सामने खड़ी होकर वर मांग रही है। हमारा संसार जो कुछ है, छीन लो। क्यों? अगर संसार की एक भी चीज़ किसी के पास अधिक है, खाली रूप, खाली एक धन, कोई एक कला, गाना अच्छा जानता है, कोई एक चीज़ है अधिक तो लोग घेरेंगे। अरे साहब, वो आया है गवैया, अरे वो आया है, लता मंगेशकर आई है, चलो देखें उसको। अरे क्या देखोगे भैया, कान नाक तो है जैसे तुम्हारे। अरे इतनी बड़ी गवैया है। अरे ठीक है, गवैया है। हज़ारों की भीड़। अब उसको जब देखा भीड़ को, <laughs> हम भी कुछ है, भगवान के बाद हमारे नंबर है। सबको ऐसे फीलिंग होती है। अरे युवा अवस्था में तो धन भी ना हो, गुण भी ना हो, अंगूठा छाप हो वो तो भी ऐठ के चलता है वो लड़का, वो लड़की। <laughs> एक विद्वान ने लिखा कि प्राप्ते तो षोडशे वर्षे गज भी चाप सराय थे सोलह वर्ष की उम्र में गधी भी अपने को अप्सरा मानती है। गधी, वो धोबी वाला। एक स्त्री को, लड़की को कोई देवता मिल गया, कहीं जा रहा था तो उसको मज़ाक सूझा, उसने कहा, ओ बिटिया, इधर आना। आई, उन्होंने कहा, मैं देवता हूँ, मुझसे वर मांग ले। वर मांग लू? वो सोलह अठारह वर्ष की थी। उन्होंने कहा, मुझे वर नहीं चाहिए, जो तुम्हें देना हो दे दो। तुमने कहा, सुंदर बना दूँ। तो उसने एक झापड़ लगाया, मैं कुरूप हूँ क्या?
मेरे पीछे लड़के घूमते रहते हैं तीन चार। <laughs> और अगर किसी के पास कई गुण हो, सुंदर भी हो, पैसा भी हो, कई चीज़ें हो, फिर क्या बात है? ग्रह गृहीत पुनि बात बस पुनि बीछी मार, ताही पियाई बारुणी तो कहिए कहा उपचार। एक तो बंदर बड़ा चंचल होता है, और उसको कोई भूत लग जाए बंदर को तो फिर क्या हाल होगा? और फिर उसको वायु का रोग हो जाए तो क्या हाल होगा? और फिर उसको बिच्छू डंक मार दे तो फिर क्या हाल होगा? और फिर उसको दो बोतल शराब पिला दो तो ऐसे बंदर का क्या हाल होगा? ऐसे ही हम लोगों का हाल है। अगर दो तीन चार चीज़ हो जाए हमारे पास तो क्या बात है। क्यों जी, तुम लेक्चर सुनने नहीं आते? टाइम नहीं है। ओ, क्या आकड़ के जवाब दे रहा है? टाइम नहीं है। दिन भर फ़ोन करते हैं गद्दी पर बैठ के अरबपति। <laughs> उनके पास टाइम नहीं है। एक छोटा सा आपका टाइम लेंगे, बता रहे हैं अपना प्रैक्टिकल किस्सा। रायगढ़ है एक जगह बिलासपुर के पास। वहाँ मैं सबसे पहले लेक्चर देने गया तो वहाँ एक बड़े सबसे बड़े सेठ थे, उनका नाम था करोड़ी मल। आधा शहर लगभग उन्हीं का था, अरबपति थे। तो मैंने कहलवाया उनके पास कि मैं तुम्हारे शहर में आया हूँ, तुम्हारा गेस्ट हूँ, तो आ, मेरा निवेदन है कि तुम मेरा लेक्चर सुनने आया करो। वहाँ दस बारह दिन लेक्चर दिया, वो एक दिन भी नहीं आए। हाँ भाई अरबपति है, प्राइम मिनिस्टर जाए तो आएँगे उसके पीछे पीछे, कि कोई व्यापार का लाइसेंस दे दे तो और चार अरब हो जाए। और जगत Guru के पास क्या लेने आएँगे? खैर, अंतिम दिन हम जाने लगे जब वहाँ से, तब उन्होंने दस बारह सेठ भेजा कि महाराज जी हमारे सेवा कुंज में पधारें, दो मिनट को अपना चरण डाल दें। सब जगत Guru आते हैं वहाँ। तो हमको मज़ाक सूझा, तो मैंने एक शेर बनाया और बना के लिख के भेज दिया उनके पास। वो शेर है, सुन लो। नशा है तुझको दुनिया का, नशा है तुझको दुनिया का, तेरे पास दुनिया है और मुझे है दुनिया वाले का।
दोनों नशे में है। नशा है तुझको दुनिया का, और मुझे है दुनिया वाले का। मेरा माशूक साकी है, अब तू आशिक खाली प्याले का। मेरी तेरी नहीं बनेगी बात। और उसके बाद मैं चला गया। उस समय रविशंकर थे चीफ मिनिस्टर, उनके यहाँ मैं जाके ठहर गया और नागपुर में लेक्चर देने लगा। वहाँ पहुँचे वो करोड़ीमल चीफ मिनिस्टर के पास। अरे वो जगत Guru जी नाराज़ होके चले आए हैं, आप कुछ कहिए उनसे कि मेरे यहाँ चले। रविशंकर ने कहा, मैं नहीं कह सकता, <laughs> मेरी हिम्मत नहीं है, तुम ही कहो जाके, तुमने कोई गलती की होगी। हाँ, तो संसार में संसारी वस्तु का इतना नशा होता है, वो कह देता है टाइम नहीं है। मरने के बाद जब दंड मिलता है तब उसको याद आती है, अरे मैंने बड़ी गलती की। हाँ? तो संसार में हमारा आनंद नहीं है, यह बात अगर मेरी बुद्धि में बैठ जाए, जैसा कि मैंने कल कहा था कि संसार में कोई किसी के सुख के लिए कुछ नहीं करता, सब अपने सुख के लिए ही प्रयत्न कर रहे हैं। वो सुख भगवान वाला वो संसार में ब्रह्मलोक तक नहीं है। तो कर्म धर्म से हमारा लक्ष्य हल नहीं होगा। मैंने दो दिन पहले आप लोगों के सामने एक प्रश्न रखा था कि शौनकादिक परमहंसों ने सूत जी से पूछा था कि ऐसा कोई मार्ग सरल बताओ जिससे हमारा आनंद मिले, हमारा माने आत्मा वाला, लेकिन कलयुग के जीवों के अनुसार वो कठिन मार्ग ना हो। तो सूत जी ने उत्तर दिया था, सबई पुंसाम परो धर्मो यतो भक्ति रधोक्षजे। धर्म दो प्रकार का होता है। पहले आप लोग फिलॉसफी समझ लीजिए, हमेशा को छुट्टी मिले। धर्म दो प्रकार का होता है। क्यों? इसलिए कि दो ही पर्सनैलिटी है ना हमारे सिवा। बहुत ध्यान से सुनो, एक भगवान एक माया। तो हम या तो भगवान को धारण करेंगे या तो माया को धारण करेंगे।
तो दो ही धर्म है। धर्म माने धारण करने योग्य। और यही दो हम हैं, एक आत्मा, एक शरीर। <clears throat> तो एक शरीर का धर्म संसार, आत्मा का धर्म परमात्मा। यानी आत्मा परमात्मा को धारण करे, शरीर संसार को धारण करे, बस काम बन जा। तो शरीर का जो धर्म है, उसको अपर धर्म कहते हैं, माइक धर्म कहते हैं, त्रिगुणात्मक धर्म कहते हैं, आगंतुक धर्म कहते हैं। और आत्मा का जो धर्म है, उसको आध्यात्मिक धर्म कहते हैं, पर धर्म कहते हैं, स्वाभाविक धर्म कहते हैं। वो बदलता नहीं। और ये शरीर का धर्म बदलता जाता है। कैसे? <clears throat> देखो, 25 साल तक गुरुजी ने कहा, ब्रह्मचर्य से रहना, स्त्री की शक्ल नहीं देखना। 25 साल तक। ठीक। 25 साल बाद आए गुरुजी, एक लड़की से ब्याह कर लो। है? आपने हमको अभी तक पढ़ाया था कि स्त्री की शक्ल नहीं देखना, अब कहते हैं ब्याह कर लो। है बक बक न कर, जो कहते हैं वो करता जा। बदल गया धर्म। चलो भाई, यही ठीक होगा। अब ब्याह कर लिया, अच्छे बच्चे कच्चे हुए, सब में अटैचमेंट हो गया, नाती पोते तक होते गए, अब पचास साल के हो गए। फिर गुरुजी आए, ए सबको छोड़ दे और मियाँ बीबी दोनों जंगल जाओ। अरे सबको छोड़ दे, ये बच्चे हमारे, इनको पाला पोसा है, अटैचमेंट हो गया है। हाँ हाँ, अटैचमेंट को हटाने के लिए तो कह रहे हैं। फिर 25 साल जंगल में रहे मियाँ बीबी, फिर कहते हैं, ए इधर आओ, ये तेरी कौन है? बीबी। है गधा, तेरी बीबी ये नहीं है, अनंत जन्म में अनंत बीबी बन चुकी है तेरी। अरे कुटिया भी तेरी बीबी बनी है, गधी भी बनी है, अनंत बार तूने जन्म लिया है चौरासी लाख में, तेरी बीबी है, बड़ी बीबी वाला बना है। पच्चीस साल की उम्र में सात चक्कर लगा दिया तो मेरी बीबी है, ये तेरी वरी नहीं है। अबाउट टर्न, तुम दोनों अलग अलग जाओ, भक्ति करो भगवान की। लो, फिर वही पहुंचा दिया ब्रह्मचर्य की अवस्था में। ये बदलना है ना धर्म।
और ब्राह्मण का अलग, क्षत्रिय का अलग, वैश्य का अलग, शूद्र का। तो Mahabharat में वेद व्यास ने कहा, देखो भैया, ये जो धर्म का नियम है लोक यात्रार्थ में वे धर्म से नियम कृता संसार चलाने के लिए ये वर्णाश्रम धर्म बनाया गया है। सब मिलिट्री में चले जाएँगे तो गवर्नमेंट कैसे चलेगी? अरे कुछ फौज में जाए, कुछ पुलिस में जाए, कुछ लड़की करें, कुछ पीडब्ल्यूडी में जाए, कुछ स्कूल में पढ़ावें। तमाम आवश्यकता है मनुष्य की तो सबके अलग अलग डिपार्टमेंट होते हैं। इसलिए हमने बनाया है कि ब्राह्मण शास्त्रों वेदों को पढ़े, पढ़ावें, क्षत्रिय युद्ध करें, देश की रक्षा करें, सब अलग अलग इसके लिए है ये आत्मा का कल्याण नहीं होना है इस धर्म से। असली धर्म क्या है? तो बताया सूत जी ने, वो जो हमने श्लोक कहा था, एक, दो, छह। फिर कहा सूत जी ने, धर्म स्वनुष्ठित पुंसाम विश्वक्सेन कथा सुया नोत्पादयेत यदि रतिम श्रम ए वही केवलम, एक, दो, आठ। अगर धर्म का पालन करने वाले को श्री कृष्ण प्रेम न मिले तो वो धर्म अधर्म है, व्यर्थ है। तो सोचा करे हमने बड़ा धर्म का पालन किया। स्वनुष्ठित धर्म से संसिद्धिर्हरितोषणम। एक आठ तेरह, एक दो तेरह। धर्म का परिणाम क्या? धर्म का परिणाम है श्री कृष्ण प्रेम। अगर वो नहीं है तो धर्म गलत। वासुदेव परो धर्म। एक दो उन्तीस। धर्मो मद भक्ति कृत प्रोक्ता। ग्यारह उन्नीस सत्ताईस। जो भगवान से प्रेम पैदा करे, वही धर्म धर्म है। और बाकी धर्म फ़िज़िकल धर्म है, उसका परिणाम माइक। विप्राद्विषगुण जुता दरबिंद नाभो पादार बिंद विमुखा स्वपचम वरिष्ठम। हे भगवान, सात नौ दस, भागवत। बारह गुणों से युक्त विद्वान ब्राह्मण भी हो, धर्म का पालन करने वाला तो भी अगर श्री कृष्ण भक्ति से रहित है तो निंदनीय है, और चांडाल भी अगर श्री कृष्ण का भक्त है तो वंदनीय है।
मन निमित्तम कृतम पापम मद्धर्माय च कल्पते मामनादृत्य धर्मोपि पापम स्यान् मत प्रभावता। पद्म पुराण। भगवान कह रहे हैं, मेरे निमित्त पाप भी करे तो वो धर्म हो जाएगा, मुझको छोड़कर धर्म भी करे तो वो पाप हो जाएगा। सकर्ता सर्वधर्माणाम जो भक्तस्तव केशव, सकर्ता सर्व पापानाम जो न भक्तस्तवाच्युत। स्कंद पुराण। जो श्री कृष्ण का भक्त है, उसने सब धर्म का पालन कर लिया, ये मान लिया गया। और जिसने श्री कृष्ण ने भक्ति नहीं की, वो पाप के सिवा कुछ नहीं करेगा। पुण्य पुण्य नहीं करेगा। पुण्य भी पाप है। क्यों? वो भी बांधता है, स्वर्ग देता है और फिर पटक देता है मृत्यु लोक में। तो सुकृत दुष्कृते धुनुते। कौशिक की उपनिषद में मंत्र है एक चार, कि सुकृत भी नष्ट हो और दुष्कृत पाप भी नष्ट हो, तब मोक्ष होता है। ये पुण्य भी बंधन कारक है, क्योंकि स्वर्ग मिलेगा। तो पुण्य भी पाप है, क्योंकि उसका फल दुख है, बंधन है। तो इस प्रकार वेद, उपनिषद, ब्रह्मसूत्र, भागवत, पुराण सब कह रहे हैं, कर्म धर्म का अगर विधिवत पालन हो, सुनो कंक्लूजन तो नश्वर स्वर्ग मिलेगा, और अगर विधिवत न किया तो दंड मिलेगा। और इस कलयुग में विधिवत कर्म हो ही नहीं सकता। और गीता क्या कहती है? घड़ी कहती है, कल बताना। बोलिए लाडली लाल की। बोलिए श्यामा श्याम सरकार की। अब आप लोग सावधान हो जाए। मैं कौन हूँ? मेरा कौन है? इन दोनों प्रश्नों के समाधान में अब तक आप लोगों को बताया गया कि मेरे अतिरिक्त दो ही तत्व और हैं, एक भगवान, एक माया। ये तीनों तत्व सनातन तत्व हैं।
नित्य तत्व है, किंतु तीनों तत्व स्वतंत्र नहीं है। इनमें दो तत्व अर्थात जीव एवं माया भगवान की शक्ति है, जिसे गीता में परा अपरा शक्ति के नाम से व्यवहृत किया गया है। ये दोनों शक्तियाँ भगवान के नित्य आधीन हैं और शक्ति होने के कारण ही हमें भगवान का अंश कहा जाता है। और भगवान से हमारा संबंध दो प्रकार का है, एक तो अभेद, दूसरा भेद। अभेद संबंध तो इतना ही है कि वो भी चेतन है, मैं भी चेतन हूँ, वो भी सनातन है, मैं भी सनातन हूँ, किंतु और बातों में बहुत बड़ा भेद है। और सबसे बड़ी बात है कि वो मायाधीश है और हम अनादिकाल से मायाधीन हैं। ये स्वरूप लक्षण मैंने बताए। और तटस्थ लक्षण ये है हमारा कि हम भगवान के नित्य दास हैं। नित्य दास कैसे हैं, यह भी आपको विस्तार पूर्वक समझाया गया कि भगवान का पर्यायवाची शब्द आनंद भी है और हम आनंद के निरंतर उपासक हैं, उसके हेतु प्रतिक्षण प्रयत्नशील भी हैं। इसलिए हम उसके नित्य दास हैं। अगर कोई कहता है हम भगवान को नहीं मानते, आनंद को मानते हैं, तो एक ये हँसी की बात है कि हम पिताजी को नहीं मानते, माताजी के पति जी को मानते हैं। अर्थात पर्यायवाची शब्द होने के कारण आनंद या भगवान एक ही तत्व है। फिर भगवान की परिभाषा भी आप लोगों के सामने रखी गई शास्त्रों वेदों के द्वारा कि आनंद स्वरूप है, साथ ही वो सर्वज्ञ है, सर्वशक्तिमान है, सर्वव्यापक है, सबके हृदय में भी है, सबके कर्मों का फल देता है, सबकी इंद्रियों में, मन में, बुद्धि में तत्त कर्म करने की शक्ति भी देता है। संसार को वही प्रकट करता है, संसार की रक्षा करता है, उसी में <clears throat> संसार का लय होता है। और वो दो स्वरूप वाला है, एक निर्गुण निर्विशेष निराकार ब्रह्म, एक सगुण सविशेष साकार ब्रह्म श्री कृष्ण, और निर्गुण निर्विशेष निराकार ब्रह्म का आश्रय सगुण सविशेष साकार भगवान श्री कृष्ण ही हैं। वे आदि कारण हैं, वे लीला पुरुषोत्तम हैं, वो सबके आश्रय हैं, सब उनके अधीन हैं, और वे भक्त वत्सल हैं और भक्त वश्य हैं, स्वमन मोहन भी हैं, उनके लोक भी हैं। ऐसे भगवान श्री कृष्ण हमारे हैं, अर्थात उनको प्राप्त करना है। किंतु जब प्राप्त करने के लिए उपाय के विषय में छानबीन की गई, वेदों शास्त्रों में, पुराणों में, समस्त धर्म ग्रंथों में, तो सबने हाथ उठा दिए, उसको कोई नहीं जान सकता, कोई नहीं देख सकता, क्योंकि इंद्रियों का विषय तो माइक होता है। हमारी इंद्रियां माया से बनी हैं, उनका सब्जेक्ट भी सब माइक है। भगवान तो दिव्य है, इसलिए हमारी इंद्रियां, हमारा मन, हमारी बुद्धि वहां नहीं जा सकते। हम निराश हुए, किंतु फिर शास्त्रों वेदों ने कहा कि नहीं नहीं, अनंत जीवों ने उसको प्राप्त किया है, तुम भी प्राप्त कर सकते हो, बशर्ते कि भगवान अपनी कृपा से अपनी इंद्रिय मन बुद्धि की शक्ति तुम्हारी इंद्रिय मन बुद्धि में प्रदान कर दें। लेकिन ये कैसे करेंगे, इसमें भी कुछ शर्त होगी। उस पर विचार किया गया और बताया गया कि कर्म, ज्ञान, भक्ति ये तीन ही साधन हो सकते हैं। इनमें कौन से साधन से हम भगवान की कृपा प्राप्त कर सकते हैं, ये विचारणीय विषय है। तो कर्म धर्म के विषय में आपको बताया गया। देखिए, एक एक शब्द पर ध्यान दीजिए कि यदि कर्म धर्म का पालन विधिवत हो, जिनमें छह प्रकार की विधियां बताई गई, तो उसका फल स्वर्ग मिलेगा। लेकिन स्वर्ग भी इसी मृत्युलोक की भांति है, वहां भी माया का पूर्ण आधिपत्य है, वहां भी काम, क्रोध, लोभ, मोह, समस्त दुख, त्रिगुण, त्रिकर्म, त्रिदोष, पंचक्लेश, पंचकोश की सब बीमारियां हैं।
और वो भी सीमित सुख वाला है, प्लस सीमित समय के लिए है। उसके बाद वहाँ से हम च्युत होंगे, गिरा दिए जाएँगे और मृत्युलोक में आकर यह आवश्यक नहीं कि हमें फिर मानव देह मिल जाए और निम्न योनियों में डाले जा सकते हैं। ये हमारे संचित कर्म पर डिपेंड करता है। अतएव स्वर्गादिक लोकों का सुख भी हमें अपना आत्मा वाला सुख नहीं दे सकता और न तो दुख निवृत्ति ही करा सकता है। कोई भी शुभ कर्म हो, वेद कहता है, कर्मणा बध्यते जंतु। संन्यासोपनिषद दो अट्ठानबे कर्म से बंधन होगा। तदर्थ वेदों के द्वारा, उपनिषदों के द्वारा, पुराणों के द्वारा, भागवत आदि के द्वारा आपको बताया गया। आज गीता के द्वारा बताना चाहते हैं। ये गीता क्या है? आज से पाँच हज़ार वर्ष पहले जब श्री कृष्ण स्वयं आए थे, उनका अवतार नहीं, एक कल्प में श्री कृष्ण स्वयं आते हैं। अवतारी श्री कृष्ण। एक कल्प कितना बड़ा होता है? चार अरब उन्तीस करोड़ चालीस लाख अस्सी हज़ार वर्ष का एक कल्प। फिर एक कल्प तक प्रलय रहता है, फिर दूसरा कल्प शुरू होता है। तो अट्ठाईसवीं चतुर्युगी में द्वापर में स्वयं श्री कृष्ण अवतार लेते हैं। तो उस समय कौरव पांडव में युद्ध होने जा रहा था। श्री कृष्ण द्वारिका में थे। तो वहाँ कौरवों के नेता दुर्योधन और पांडवों की ओर से अर्जुन गए हेल्प के लिए, सहायता मांगने के लिए। तो श्री कृष्ण सो रहे थे, दुर्योधन जाकर सिरहाने बैठ गया आकड़ के। राजा था वो। पांडव सब हार चुके थे।
तो अर्जुन गए, इन्होंने देखा कि हमारे भाई साहब सिरहाने बैठे हैं भगवान के। ठीक है, हम तो उनके दास हैं, चरण के पास बैठेंगे। Shri कृष्ण सोने की एक्टिंग कर रहे थे, उनको सोना वोना क्या है? आँख मुंदे थे। थोड़ी देर में जैसे संसार के लोग उठते हैं, अंगड़ाई लेके आँख खोलते हैं और देखते हैं चारों तरफ़, ऐसे श्री कृष्ण ने देखा तो अर्जुन दिखाई पड़ा पहले। वो सामने था ना चरण की ओर। उन्होंने कहा, अरे अर्जुन, कैसे आए? दुर्योधन ने कहा, अरे मैं भी आया हूँ। तब भगवान ने पीछे की ओर देखा अच्छा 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 आप लोग कैसे आए? बता दिया दुर्योधन ने हम हेल्प के लिए आए हैं, पांडवों से हमारा युद्ध होने जा रहा है। अच्छा अच्छा अच्छा। तो देखो भाई, ऐसा है कि एक और तो अठारह अक्षौहिणी सेना हथियार बंद मेरी सेना रहेगी और एक तरफ़ मैं अकेला रहूँगा और युद्ध नहीं करूँगा, हथियार भी नहीं छूँगा। तो आप लोगों को इन दोनों में जो पसंद हो मांग लो। अब आप लोग जरा बुद्धि लगाइए। दुर्योधन बोल पड़ा, हम आपकी सेना लेंगे, हथियार बंद। अर्जुन की ओर देखा भगवान ने कि तुम बोलो भाई, हम आपको लेंगे बिना हथियार के। आ, ऐसा क्यों कहा अर्जुन ने? अब ये देखो, गधे की अकल से भी आप समझ सकते हैं क्यों कहा। अर्जुन को ये ज्ञान था, ये ब्रह्म है, श्री कृष्ण भगवान है, ये जहाँ रहेंगे वहीं विजय मिलेगी। इनको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है हथियार चला में। और अगर ये ज्ञान न होता अर्जुन को तो कहता महाराज ये आपका कौन सा फैसला है? आधी फौज हमको दीजिए, आधी फौज दुर्योधन को दीजिए, हथियार बंद दोनों को फिफ्टी फिफ्टी परसेंट। ये न्याय है। आप अकेले रहेंगे, वो भी बिना हथियार के, तो क्या आपकी वहाँ पूजा आरती उतारी जाएगी? अरे वो तो युद्ध है। नहीं, उसने बड़े विभोर होकर मांग लिया और बड़ा खुश अंदर से कि बन गया बेवकूफ़ दुर्योधन और मेरी विजय होगी। चले गए दोनों, फौज चली गई दुर्योधन के एरिया में।
और शंख बजे। अर्जुन की पार्टी भी सब, पांडवों की सेना एक और खड़ी हुई, एक और दुर्योधन की सेना प्लस श्री कृष्ण की सेना। तो अर्जुन ने कहा, सेनयोर उभयोर मध्य रथम स्थापय में च्युत। आए कृष्ण, ये श्री कृष्ण क्या थे उस समय? रथ हाँकने वाले ड्राइवर, नौकर, घोड़ों को सफ़ाई करें, घोड़ों को खिलावें पिलावें और रथ तैयार करें, रथ को हाकें, युद्ध में भी चलावें रथ को। और अर्जुन ऑर्डर दे, ऐसा करो, बाएँ करो, दाहिने करो, डाउन करो, और वैसे ही करें, ऑर्डर का पालन। तो अर्जुन ने कहा, कृष्ण, रथ को दोनों सेनाओं के बीच में खड़ा कर, कीजिए नहीं, रथम स्थापय, दोनों के बीच में रथ खड़ा कर, ड्राइवर खड़ा कर दिया। अब देखा अर्जुन ने कौन कौन है जिनसे युद्ध करना है। अरे वो तो मालूम ही था कौरवों से करना है, कोई नए तो थे नहीं वो लोग। एक एक बच्चे को जानते थे अर्जुन। अरे उन्हीं के भाई बंध तो थे वो भी। आ हाथ कांपने लगा, गांडीव धनुष हाथ से गिरने लगा। ये क्या हो रहा है? इन सबको मारना है। कोई चाचा है, कोई मामा है, कोई ताऊ है, कोई दादा है। अरे तो तुझको पहले नहीं मालूम था क्या? मालूम था। फिर यहाँ क्या नई बात हो गई? कोई जवाब नहीं किसी के पास, मेरे पास है। ये अज्ञानता की, डरने की एक्टिंग कर रहा है अर्जुन। ये तो सिद्ध महापुरुष है। एक्टिंग इसलिए कर रहा है कि हम संसार को ये बताएँगे कि धर्म का त्याग करके और भगवान की भक्ति ही करनी चाहिए। इसका उपदेश प्रैक्टिकल भगवान के द्वारा हो जाए, ये बढ़िया मौका है। तो अर्जुन ने कहा, महाराज मैं युद्ध नहीं करूँगा।
कार्पण्य दोषोपहत स्वभाव पृछामि त्वाम धर्म समूढ़ चेता यच्छ्रेयस्यात् निश्चितम ब्रूहि तन्मे शिष्यस्तेहम साधिमाम त्वाम प्रपन्नम। देखो कितना चालाक है अर्जुन, महापुरुष है ना। तो कहता है, मैं आपका शिष्य हूँ। भगवान नहीं कहता, Guru कहता है। मैं आपका शिष्य हूँ, आप मेरे Guru हैं और प्रपन्न हूँ, आपके शरणागत हूँ। मैं युद्ध नहीं करूँगा क्योंकि ये धर्म के विपरीत पाप हो जाएगा। क्योंकि ये सब मरेंगे तो इनकी स्त्रियाँ विधवा होंगी। विधवा स्त्रियाँ कैरेक्टरलेस हो सकती हैं। Hare Ram Ram Ram. हाँ ऐसी पृथ्वी को मैं नहीं भोगना चाहता, राजा नहीं बनना चाहता। अगर ये आप लोगों को न बताया जाए कि श्री कृष्ण भगवान थे और अर्जुन महापुरुष था तो आप लोग कहेंगे बहुत बढ़िया कहा अर्जुन ने कि राजा बनने के लिए इतने सारे मर्डर करे। मैं बिल्कुल बहुत बढ़िया आदमी था अर्जुन। लेकिन श्री कृष्ण ने 420 करके लड़ा दिया। 420 माने बड़ा लंबा लेक्चर दे करके 18 अध्याय का। अर्जुन तो ठीक कह रहा है कि अधर्म होगा, धर्म का नाश होगा, और भगवान ने वेद में धर्म का निरूपण किया है। धर्मान न प्रमदितव्यम, वेद कह रहा है। सत्यम बद धर्मंचर, ये वेद कह रहा है। तो भगवान ने अनेक प्रकार से वेदांत, न्याय, सांख्य, मीमांसा, पतंजल, वैशेषिक, छहों दर्शनों और उपनिषदों से समझाया अर्जुन को। क्या समझाया? अर्जुन, ये जो तू कह रहा है पाप लगेगा, तो पाप उसको लगता है धर्म छोड़ने पर जो मेरी शरण में नहीं आता, जो मेरी भक्ति नहीं करता। अरे महाराज, मैं आपकी शरण में हूँ, कह तो रहा हूँ। हाँ, मेरी शरण में भी है, भी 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 नहीं चलेगा।
हम लोग यही तो करते हैं। मंदिर में बोलते हैं, त्वमेव माता च पिता त्वमेव त्वमेव बंधुश्च सखा त्वमेव। तुम्हें मेरी माँ हो। और फ़िज़िकल माँ में भी अटैचमेंट है हाँ। तो भगवान से 420 कर रहे हो, झूठ बोल रहे हो कि तुम ही मेरी माँ हो। ये नकली स्वार्थी माँ को भी मन में बसाए हो तो मैं नहीं आता तुम्हारे अंतकरण में। एक भी संसारी माइक पर्सनैलिटी अगर अंदर रही तो मैं नहीं आऊँगा। हाँ अगर तुम्हारी माँ महापुरुष हो जाए, फिर तुम उससे प्यार करो, हम बहुत खुश होंगे। लेकिन संसारी काम क्रोध लोभ मोह के पुतले जो जीव हैं, वो चाहे माँ हो, चाहे बाप हो, कोई हो, जहाँ मन का अटैचमेंट होगा मरने के बाद वहीं जाना पड़ेगा। अगर तुम्हारी माँ मरने के बाद कुकरी बनती है पाप के कारण तो तुम उसकी बिटिया बनोगी, उसके लड़के बनोगी। क्यों प्यार किया उससे? भगवान ने वेदों में, शास्त्रों में, संतों ने हज़ार जगह कहा है, अनन्य प्रेम हो, केवल Hare Guru से हो। वो दोनों शुद्ध हैं, अशुद्ध को मत लाओ अंदर। तो अर्जुन को जो डर था कि अधर्म हो जाएगा, पाप हो जाएगा, तो भगवान ने अठारह अध्याय का लेक्चर देने के बाद कहा, सर्वधर्मान परित्यज्य, तू सब धर्मों को छोड़ दे। अरे धर्म छोड़ देंगे महाराज तो पाप हो जाएगा। माम एकम शरणम ब्रज, एक मेरी शरण में आ जा, एक केवल मेरी शरण में। तो क्या होगा? अहं त्वाम सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि। मां शुचः, सोच मत, सब पापों से मैं बचा लूँगा और पिछले पाप भी माफ़ कर दूँगा। और ये सबसे बड़ी तो प्रॉफिट की बात यह है कि पिछले पाप अनंत हैं हमारे संचित कर्म के, वो भी क्षमा कर देंगे इनाम में, पुरस्कार में। मेरी शरण में आ गया, हाँ, तो इस शरण में आने से वर्तमान जन्म के पाप भी माफ और अनंत जन्मों के पिछले पाप भी माफ, और आगे का भी मैं ठेका लेता हूँ। इतनी सारी कृपाएँ केवल मेरी, केवल एक मेरी शरण में आ जा।
हमारे संसार में, वृंदावन में, मथुरा में, अयोध्या में बड़े बड़े आश्रमों में लोग घर छोड़ के रहते हैं। घर छोड़ के वृंदावन वास कर रहे हैं। और टेलीफोन करते हैं मम्मी को, डैडी को, बेटे को, कैसे हो? आज वो एक्सीडेंट हो गया उसका। अरे तो ऐसा करो, जल्दी जाओ डॉक्टर के पास। ए, देखो ऐसा है। एक, तुम घर छोड़ के आए हो भगवान की शरण में, और ये गंदे लोगों को अंदर बसाए हो, ये 420 तुमको कड़ा दंड मिलना चाहिए। इतनी भगवत कृपा हुई तुम्हारे ऊपर कि तुम भगवान के धाम में आ गए, गुरु के धाम में आ गए, और तुमने इतना लात मार दिया सब कृपा पर। फिर मम्मी और डैडी और बेटा और बेटी का स्मरण, फ़ोन <laughs> और कृपा चाहते हैं। तो अर्जुन से भगवान ने जब कहा कि हम सब पापों से माफ़ कर देंगे, बशर्ते कि माम एकम शरणम ब्रज। तो अर्जुन ने कहा, बस ठीक है महाराज, हो गया, आप क्या हम कहो अपने बाप को गोली मार दें। आपकी आज्ञा हो गई, ठेका ले लिया, हो गया बस। तो अर्जुन को अज्ञान नहीं था, अर्जुन को तो महापुरुष हो चुका था बहुत पहले नर नारायण के अवतार के रूप में। तो वो एक्टिंग कर रहा था अज्ञान का, जिससे हम लोगों का कल्याण हो, हम लोग समझें कि धर्म छोड़ो, डरो मत। भगवान की शरण में जाओ, तभी माया निवृत्ति होगी, आनंद प्राप्ति होगी। लेकिन शर्त यही है, माम एकम शरणम ब्रज। और अगर तुमने धर्म का ही पालन किया तो सुनो फिर गीता क्या कहती है। ते तम भुक्ता स्वर्गलोकम विशालम क्षीणे पुण्य मर्तलोकम विशंति। नौ इक्कीस। वो कुछ दिन के लिए स्वर्ग में जाएँगे, वहाँ का सुख जो है मिलेगा, और पुण्य क्षीण होने से फिर मृत्यु लोक में पटक दिए जाएँगे। देखिए, बड़ी सीधी सी फिलॉसफी, कितना बढ़िया उपदेश दिया है अर्जुन को। जानती देवव्रता देवान पितरीन जानती पितृव्रता, भूतानि यान्ति भूतेज्या और मद्याजिनोपि माम। नौ पच्चीस। देखो जी, ऐसा है कि चार जगह है। सब लोग ध्यान से सुनो। चार जगह है। तमोगुणी की शरण में जाओगे, मरने के बाद तमोगुणी फल मिलेगा। वो तमोगुणी बाप हो, माँ हो, भाई हो, बीबी हो, कोई हो। रजोगुणी के शरण में जाओगे, उससे प्यार करोगे तो मरने के बाद रजोगुणी फल मिलेगा। और सत्वगुणी देवताओं से प्यार करोगे, कर्म धर्म करोगे तो स्वर्ग मिलेगा। ये सब माया के कुछ दिन को मिलते हैं, फिर प्रारब्ध के अनुसार चौरासी लाख में घूमना पड़ता है। और अगर मुझसे प्यार करोगे तो मेरे लोक में आओगे। अब ये चार में तुमको जो पसंद हो वो चुन लो। लेकिन घपड़ सपड़ नहीं चलेगा, इधर भी, उधर भी। अरे देखो, संसारी स्त्री विवाह करती है, संसारी स्त्री एक गंदे शरीर को। तो जिस लड़के से शादी करती है, उससे कहती है, ए, अब और तरफ़ देखा तो खैरियत नहीं। और पति कहता है, ए, अगर और किसी की ओर देखा तो याद रखना, तलाक दे दूँगा। संसार में ये नियम है, पतिव्रता बनो, स्त्री व्रत बनो, ऐसे ही भगवत व्रत बनना, गुरु व्रत बनना भी है। केवल वही अन्यत्र मन न जाए, मन। फिर कहती है गीता ऊर्ध्वम गच्छन्ति सत्वस्था मध्य तिष्ठन्ति राजसा, जघन्य गुण वृत्तिस्था अधो गच्छन्ति तामसा। ये तीन गुण है जो सत्व गुणी में अटैचमेंट करेगा, वो ऊपर जाएगा स्वर्ग में। जो रजोगुणी से करेगा, ये यहाँ मृत्युलोक में आएगा। जो तमोगुणी से करेगा, वो नरक जाएगा। चौदह अठारह। फिर गीता कहती है, ये ही संस्पर्श जा भोगा, दुख यो नव यो नय एवते। जितने ये इंद्रियों के विषय के सुख हैं, माँ बाप, बेटा, स्त्री, पति के, ये सब अंत में दुख देते हैं। वो चाहे स्वर्ग का हो, चाहे मृत्युलोक का हो, चाहे नरक का हो। आद्यंतवंत कौन्तेय न तेषु रमते बुधा। उनका आदि है और उनका अंत है। सारे सुखों का प्रारंभ है और अंत है। उसी से सुख, उसी से दुख मिलता है।
जिस बाप से, जिस माँ से हम पैदा हुए, उसने हमारी इतनी सेवा की, पेट काट के, वासनाओं को काट काट के हमें अच्छे अच्छे कपड़े पहनाए, पढ़ाया लिखाया। जब वो बूढ़ा हो गया बाप <clears throat> तो वही बेटा कैसे बोलता है? बैठे रहो बैठे रहो। बकर बकर दिन भर करते रहते हो, कुछ काम करो ना धंधा करो, खाट पे पड़े रहते हो। वो बाप सहता है, क्या करे, चल फिर नहीं पाता। ये संसार है। पांच बाईस गीता। कामैस्तैस्तैर्हृत ज्ञाना प्रपद्यन्ते देवता। सात बीस जो देवताओं की शरण में जाते हैं, धर्म कर्म करते हैं, हृत ज्ञाना, उनका ज्ञान हर गया, अज्ञान युक्त हो गए हैं वो, क्योंकि उनको फिर वापस आना पड़ेगा। अंतवत्तु फलम तेषाम तद्भवत्यल्पमेधसाम। देवान देव यजो जानती मद्भक्ता जानती मामपि। उनका फल अंत वाला है स्वर्ग का, वह भी दुख है। और जो मेरी भक्ति करेगा केवल केवल वो मेरे लोक में आएगा, सदा को आनंदमय हो जाएगा। सात तेईस भागवत ने इतना सुंदर एक श्लोक लिखा है कि देखो जी, धर्म जो होता है इसमें अगर सत्य और दया का मिक्सचर हो तो वो सर्वश्रेष्ठ धर्म कहलाता है। धर्म सत्य दयोपेतो विद्या वा तपसान्विता मद्भक्त्या पेतमात्मानम न सम्यक प्रपुनाति। सत्य और दया से युक्त धर्म भी यदि विधिवत भी हो तो भी टेम्परेरी पाप नष्ट होगा, अंतःकरण शुद्ध नहीं हो सकता। दस ग्यारह चौदह बाईस शंकराचार्य ने भी मान लिया, ए लो, जो Shri कृष्ण को सात्विक कह रहे थे वो भी मान गए। अपनी मां से कह रहे हैं, शुद्धयति नान्तरात्मा कृष्ण पदाम्भोज भक्ति मृते। Shri कृष्ण के चरण कमलों की भक्ति के बिना अंतःकरण शुद्ध नहीं हो सकता। करोड़ कल्प धर्म करके मर जाओ।
तो धर्म के द्वारा कोई भी व्यक्ति कितना ही धर्म करे, सौ अश्वमेध यज्ञ करने वाला इंद्र बनता है। सौ अश्वमेध यज्ञ माने एक अश्वमेध यज्ञ का मतलब होता है सारी पृथ्वी को जीतना और यज्ञ करना। सारी पृथ्वी को इसी प्रकार सौ बार जीतना, तब वो इंद्र बनेगा। और उसकी भी उम्र लिमिटेड है, वो खत्म हुई जहाँ हाँ वो भी आ गया हमारे साथ, हमारे छोटा भाई बने, बड़ा भाई बने, बेटा बने, हमारे मृत्युलोक में आ गया। अरे आप लोगों ने तो पढ़ा है कि जिसके यहाँ उर्वशी मेनका अप्सराए हैं, वो गौतम की स्त्री में आसक्त हो गया अहिल्या में, ये गंदे शरीर में। और अहिल्या को भी शाप हुआ, उसको भी शाप हुआ, दोनों को दंड मिला। जो स्वर्ग सम्राट का ये हाल है तो वहाँ के देवताओं का क्या होगा, फिर वहाँ की पब्लिक का क्या होगा, जहाँ आप जाना चाहते हैं और बड़े बड़े नियमों के साथ धर्म का पालन करना चाहते हैं। तो पहले तो इससे कुछ काम ही नहीं बनेगा। थोड़ी सी रामायण सुन लो, कल हमसे किसी ने कहा आप रामायण बोलते ही नहीं। धर्म परायण सोई कुल त्राता, Ram चरण जाकर मन राता। वही धर्मात्मा है जिसका भगवान के चरणों में प्रेम हो। और सो सब धर्म कर्म जरि जाऊ, जहां न Ram पद पंकज भाऊ। वो धर्म कर्म जल जाओ, क्योंकि उससे न माया निवृत्ति होगी न भगवत प्राप्ति होगी। नेम धर्म आचार तप योग यज्ञ जप दान। सुनो कितनी चीजें हैं। नेम धर्म आचार तप योग यज्ञ जप दान, यही नहीं, भेषज पुनि कोटिन करिय और रुज न जाही हरियान। ये काम क्रोध लोभ मोह पर विजय नहीं प्राप्त होगी।
ये सब स्वर्ग तक ले जाएँगे, वहाँ से फिर छोड़ के भाग जाएँगे। <laughs> और वहाँ स्वर्ग वाले कुछ दिन रखेंगे, उसके बाद गेट आउट। कितना दुख होगा। अगर कोई अमीर हो जाए और फिर दिवालिया हो जाए तो बड़ा दुख होता है उसको। और अगर बचपन से गरीब ही रहे तो उसको अभ्यास हो जाता है गरीबी का, वो अधिक दुख नहीं होता। वो हंसता रहता है अपनी मड़ैया में, अपनी मम्मी और बीबी से प्यार करते हुए। और अगर पहले अमीर हो गया और फिर गरीब हुआ हाँ हमारे पास वो था, वो हवेली थी, वो गाड़ी थी, और लोग सलाम करते थे। आज ये बुरा हाल है, आत्महत्या कर लू, क्या करूँ? <laughs> और कर लेते हैं आत्महत्या बहुत से। सट्टा खेलने वाले, शेयर बाज़ार वाले, एकदम शेयर डाउन हो गया, मर गए। तो कल नहीं कर्म। कलयुग में तो कर्म है ही नहीं है। कलयुग योग यज्ञ नहीं ज्ञाना। यज्ञादिक कलयुग में नहीं है, योग भी नहीं है। आजकल योगियों की भरमार हो रही है, ज्ञान भी नहीं है। यही कलिकाल न साधन दूजा, योग यज्ञ जप तप व्रत पूजा। ये सब कुछ नहीं चलेगा, इससे काम नहीं बनेगी, बनेगा। तो कर्म धर्म का परिणाम नश्वर है। इस मार्ग से मैं वाला मेरा, अर्थात दिव्यानंद, प्रेमानंद, कृष्णानंद नहीं मिल सकता। और बिना उसके मिले माया नहीं जाएगी, दुख निवृत्ति नहीं होगी। हम इसी प्रकार चौरासी लाख में घूमते रहेंगे। इसलिए कर्म धर्म को दूर से नमस्कार। वो भी है मार्ग अपना, कोई कहे हमको स्वर्ग देखना है जी। हाँ तो ठीक है, आप ऐसे ऐसे विधिवत धर्म का पालन कीजिए, आपको स्वर्ग मिलेगा। भगवान देंगे स्वर्ग। वो तो कहते हैं स्वर्ग ले लो, हमको छुट्टी दो। अरे मोक्ष ले लो, हमको छुट्टी दो।
इसलिए स्वर्ग का साधन भी है, मृत्युलोक का भी है। अरे किसी को नरक देखने की इच्छा है तो ठीक है, तुम्हारे लिए भी है। तुलसीदास ने अपने रामायण में लिखा है कि नरतन सम नहीं कौन उदेही, जीव चराचर जाचत जेही। हाँ बड़ी तारीफ़ है। हाँ क्यों? तो उत्तर दिया है तुलसीदास ने, नरक, स्वर्ग, अपवर्ग निसेनी, ज्ञान विराग भक्ति सुख देनी। इस मानव देह से नरक मिल सकता है। अरे नरक कौन चाहेगा? अरे हो सकता है बहुत से लोग चाहेंगे। <laughs> एक शराबी ने पूछा एक फकीर से, क्यों जी तुम्हारे खुदा के यहाँ क्या होता है और दोजख में क्या होता है? उन्होंने कहा, खुदा के यहाँ तो थोड़े से मौलवी होते हैं, नमाज़ पढ़ते रहते हैं और दोजख माने नरक, वहाँ बड़ी भीड़ रहती है, क्योंकि 99 परसेंट वहीं जाते हैं लोग। तो उन्होंने कहा, यार जहाँ भीड़ है वहीं इंजॉयमेंट रहेगा, वो थोड़े से लोग होंगे, वहाँ क्या जाना। तो हो सकता है कोई नरक देखने का शौकीन हो, उसके लिए भी मार्ग है। कोई स्वर्ग देखना चाहे उसके लिए भी मार्ग है। कोई रिद्धि सिद्धि चाहे, अणिमा लघिमा आदि, उसके लिए भी मार्ग है। सबके लिए हमारे सनातन धर्म में मार्ग है। लेकिन जिसको आत्यंतिक दुख निवृत्ति और नित्यानंद चाहिए, भगवान वाला, यानी मैं और मेरा का जो सुख है वो चाहिए, उसको कर्म धर्म से नहीं मिलेगा। अब दूसरा मार्ग है ज्ञान का, इस पर विचार फिर होगा। बोलिए लाडली लाल की, Shri यादवेंद्र सरकार की। अब आप लोग सावधान हो जाएँ। मैं कौन हूँ, मेरा कौन है, इन प्रश्नों का समाधान करना है। आप कहेंगे क्यों? इसलिए कि हम समस्त जीव केवल आनंद ही चाहते हैं। आनंद क्यों चाहते हैं ये भी आप लोगों को बताया गया वेदों शास्त्रों के द्वारा।
कि वेद कह रहा है, आनंदो ब्रह्मेति बीजानाथ तैतरीयोपनिषद तीन छह, रसो वै सह तैतरीयोपनिषद दो सात। रसम लब्ध्वा सुखी भवति कठ रुद्रोपनिषद सत्ताईस। विज्ञानमानंदम ब्रह्म तीन नौ अट्ठाईस। बृहदारण्यकोपनिषद। और ये मंत्र महोपनिषद में भी है दो नौ। आनंदम ब्रह्मणो विद्वान न विभेति कदाचन तैत्तिरीयोपनिषद दो चार दो नौ। यह मंत्र शांडिल्योपनिषद में भी है दो एक। और यह मंत्र शरभोपनिषद में भी है बीसवां। और पुराणों में भी आनंद मात्र विकल्प विद्ध वर्चा भागवत तीन नौ तीन। सत्य ज्ञानानंतानंद मात्रैक रसमूर्तया भागवत दस तेरह चौवन। केवलानुभवानंद स्वरूप सर्वबुद्धि दृक भागवत दस तीन तेरह। ब्रह्म संहिता भी कहती है, अंगान यस्य सकलेन्द्रिय वृत्तिमंत उसका एक एक अंग आनंद स्वरूप है। आनंद चिन्मय सदुज्वल विग्रह गोविंद मादि पुरुषम तमहम भजामी। सब शास्त्र वेद कहते हैं कि भगवान का एक नाम है आनंद। तो होगा उसका नाम आनंद। हम आनंद क्यों चाहते हैं? प्रश्न ये है। हम इसलिए चाहते हैं कि वेद कहता है पादोस्य विशुभा भूतानि त्रिपादस्यामृतन दिव्य। छांदोग्योपनिषद तीन बारह छ त्रिपाद विभूति नारायणोपनिषद चार एक। पुरुष सूक्त तीसरा मंत्र। ये सब वेद मंत्र कह रहे हैं, हम उसके अंश हैं।
स्वकृत पुरे स्वमीशु बहिरंतर संवरणम तव पुरुषम बदंत खिल शक्ति धृतोंश कृतम भागवत दस सत्तासी बीस। हम उसके अंश हैं। हमारे उससे तमाम संबंध है, यानी सब संबंध है। दिव्यो देव एको नारायणो माता पिता भ्राता निवास शरणम सुहृद गति। सुबालोपनिषद छह चार। और गीता भी यही कहती है ममई वांशो जीवलोके जीवभूत सनातन। पंद्रह सात। गतिर्भर्ता प्रभु साक्षी निवास शरणम सुहृत प्रभव प्रलय स्थानम। गीता नौ अठारह। ऐसा प्रिय आत्मा सुत सखा गुरु सुहृदो दैवमिष्टम। भागवत तीन पच्चीस अड़तीस। हम उसके अंश कैसे हैं? इसलिए कि हम उसकी शक्ति हैं। ध्यान दीजिए, शक्ति है। भूमिरा पुनलोवाय खम मनो बुद्धिरेव अहंकार भिन्ना प्रकृति नष्टधा परिदम तत्न्याम प्रकृति विद्धि में पराम जीवभूताम। गीता सात चार सात पाँच। भगवान कह रहे हैं, मेरी दो शक्तियाँ हैं, एक परा, एक अपरा। शक्तित्वेनांशत्व व्यंजयत। इसलिए अंश है। इसलिए वेदांत भी आ गया, उसने भी कहा हाँ हाँ अंशो नाना व्यपदेशात। दो तीन बयालीस। मंत्र वर्णाच अपिच स्मर्यते प्रकाशादिवत नैवम पर स्मरंती च। इतने सूत्रों के द्वारा वेदांत ने भी कहा हाँ हाँ समस्त जीव उसके अंश हैं। इसलिए आनंद चाहते हैं। इसलिए मैं कौन हूँ, मेरा कौन है, ये ज्ञान परमावश्यक है। वेदों में गए, वेदों ने कहा, एक तत्व है, दूसरा है ही नहीं। एको रुद्रो न द्वितीय तस्तुर। श्वेताश्वतरोपनिषद तीन दो। एको नारायणो न द्वितीयो, न ब्रह्मा नेशान, एको हवै नारायण आसीत। चतुर्वेदोपनिषद का पहला मंत्र। पुरुष एवे दग्गम सर्वम यदभूतम यच्च भाव्यम। पुरुष सूक्त का दूसरा मंत्र। श्वेताश्वतरोपनिषद का तीन पंद्रह।
भागवत का भी है, सर्वम पुरुष एवेदम भूतम भव्यम भवच्च दो छह पंद्रह सुबालोपनिषद में भी ये मंत्र है, छह सात। श्वेताश्वतरोपनिषद के अतिरिक्त ईशावास्योपनिषद में भी कहा गया ईशावास्यमिदग्वम सर्वम। ऋग्वेद भी कह रहा है, एकम सद्विप्रा बहुधा बदंत एकम संतम बहुधा कल्पयंत एक ब्रह्म है। अहमेवा समेवाग्रे नान्य सदसत परम। भागवत दो नौ बत्तीस। पश्चादहम यदि तच्च यो वशिष्येत सोस्महम। द्रव्यम कर्म च कालश्च स्वभावो जीव एव च। वासुदेवात् परो ब्रह्मन चान्योर्थोस्ति तत्वतः भागवत दो पांच चौदह। सर्वेशा वस्तूनाम भावार्थो भवति स्थितः। तस्यापि भगवान कृष्ण किमतद वस्तु रूप्यताम केवल एक भगवान कृष्ण है। मत्ता परतरम किंचन नान्यदस्ति धनंजय, गीता सात सात। अहम कृष्ण से जगता प्रभव प्रलय तथा गीता सात छ। ये सारे शास्त्र वेद कह रहे हैं, एक ब्रह्म है। फिर ये भी कहते हैं, नहीं, दो हैं। द्वासुपर्णा सौजा सखाया समानम वृक्षम परिकस्व जाते। श्वेताश्वतरोपनिषद चार छ। ये मंत्र मुंडकोपनिषद में भी है, तीन एक एक। ये मंत्र नारायणोत्तरोपनिषद में भी है, पहला मंत्र। अर्थात दो है और दोनों एक जगह रहता है हृदय में, और दोनों का साजात्य संबंध, सख्य संबंध, सादेश्य संबंध, सायुज्य संबंध। फिर ये कहता है वेद नहीं नहीं, तीन होते हैं। तीन तत्व है, दो ही नहीं है।
सर्वादिवे सर्वसंस्थे बृहंते अस्मिन हंसो भ्राम्यते ब्रह्म चक्रे संयुक्त में तत्क्षरमक्षर च व्यक्ता व्यक्तम भरते विश्वमीशा। ज्ञाज्ञौ द्वावजा भीषणीषा वजा ह्येका भोक्तृभोग्या युक्ता क्षरम प्रधान अमृताक्षरम हरक्षरात्माना विशते देव एका। एतज्ञेयम नित्यमेवात्म संस्थम नातः परम वेदितव्यम किंचित। द्वे अक्षरे ब्रह्म परे त्वनन्ते विद्या विद्ये निहिते यत्र गूढ़े। श्वेताश्वतरोपनिषद एक छ, एक आठ, एक नौ, एक दस, एक बारह। ये सब मंत्र नारद परिव्राजकोपनिषद में भी हैं। सात पाँच, सात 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 आठ, सात नौ, सात ग्यारह। ये सब मंत्र कह रहे हैं, तीन तत्व होते हैं जी, एक ब्रह्म, एक जीव और एक माया भी होती है। मायाम तो प्रकृति विद्यान माइनम तो महेश्वरम। मायाधीश है भगवान और जीव मायाधीन है। चार दस श्वेताश्वतरोपनिषद। आसमान माई सृजते विश्व में तत् तस्मिन्यो माया सन्निरुद्धा। मायाधीश तो विश्व निर्माता है, विश्व का शासक है, नियामक है, और जीव साक्ष्य है, नियाम्य है, प्रेर्य है। ये तीन तत्व हैं, लेकिन ये विरोध क्यों है? तीन बातें क्यों लिखी हैं? इसलिए लिखी है कि है तो तीन, लेकिन जीव माया उनकी शक्ति है तो शक्ति अपना स्वतंत्र अस्तित्व नहीं रख सकती। वो शक्तिमान के अंडर में रहती है। जैसे आग में जलाने की शक्ति है तो वो अलग नहीं की जा सकती आग से, वो आग ही कहलाती है। प्रकाश करने की शक्ति है आग में, वो आग ही कहलाती है। इसलिए जब शक्ति शक्तिमान को जोड़कर बोलते हैं तो एक भी बोलते हैं, और जब भिन्न भिन्न बोलते हैं तो तीन बोलते हैं। इसलिए तीनों सही है। और नंबर दो, मेन बात कि जीव और माया भगवान के अधीन है। भगवान इनका गवर्नर है।
ये भगवान के बिना कुछ नहीं कर सकते। जीव में जो चेतना शक्ति है, देखने की, सुनने की, सूंघने की, रस लेने की, स्पर्श करने की, सोचने की, जानने की, ये भगवान के द्वारा मिलती है। और माया तो जड़ है बेचारी, वो भगवान के बिना क्या करेगी? इसलिए वेद कहता है, क्षरम प्रधान अमृताक्षरम हरक्षरात्मा ना वीसते। श्वेताश्वतरोपनिषद एक दस, उसका शासन करता है भगवान दोनों का, क्षर अक्षर। श्वेताश्वतरोपनिषद पांच एक, दो अक्षरे ब्रह्म परे तो अनंते विद्या विद्ये निहिते यत्र गूढ़े। और विद्या विद्ये ईशते जस्तु शून्य, जो जीव और माया पर शासन करता है वो अन्य है, भगवान है। इसीलिए भगवत प्राप्ति के बाद भी जीव भगवान नहीं बन जाता, भगवान का आनंद पा लेता है। और असगम हे वायम लब्ध्वा नंदी भवती, वेद कह रहा है आनंद पा लेता है, आनंदो भवती नहीं। वेदांत भी कहता है भोग मात्र साम्य लिंगाच चार चार इक्कीस। तो ये जीव का भगवान से दोनों प्रकार का संबंध है, भेद भी है अभेद भी है। न तो हम ये कह सकते हैं कि जीव ब्रह्म ही है, और न हम ये कह सकते हैं कि जीव ब्रह्म के अलावा है, कहीं से आया है। इस विषय में वेदांत ने बहुत डिटेल में निरूपण किया है कि जीव अनाद्यनंत है, ब्रह्म भी अनाद्यनंत नित्य है, जीव चेतन है, भगवान भी चेतन है, लेकिन अंतर क्या है? अंतर बहुत है। वेदांत ने कहा भेद व्यपदेशात, भेद व्यपदेशाच भेद व्यपदेशाचान्य उभये भेदे नैन मधीयते।
सुषुप्त उत्क्रांत्योर भेदे न पत्यादि शब्देभ्य उभय व्यपदेशात वही कुंडलवत प्रकाशाश्रयवद्वा तेजस्वात अधिकोपदेशात स्थित्यदनाभ्याम च। एक तीन चार, एक एक अठारह, एक एक बाईस, एक दो इक्कीस। ये सारे वेदांत सूत्र कह रहे हैं कि जीव से ब्रह्म का बहुत भेद है। वो सर्वज्ञ है, जीव अल्पज्ञ है। हम तो अपने आप को नहीं जानते, इतने बड़े मूर्ख हैं। और भगवान तो सर्वज्ञ है। <clears throat> सर्वज्ञ माने सर्वज्ञ माने एक भगवान अनंत कोटि ब्रह्मांड के, अनंत जीवों के, अनंत जन्मों के, अनंत कर्मों को जानता है, फल देता है, नोट करता है एक साथ। और हमारी हैसियत क्या है? <laughs> और भगवान सर्वव्यापक है, हम एक शरीर में व्याप्त हैं बस, दूसरे शरीर में हम नहीं है। वो आत्मा चली गई तो वो शरीर ज़ीरो हो गया, और हमारे अंदर वाली आत्मा है, ये चेतन है। वो सर्वव्यापक है, हम एक देह व्यापक हैं। वो सर्वशक्तिमान है। सत्य संकल्प। छांदोग्योपनिषद आठ एक पांच। जो सोचा हो गया। और हम सोचते हैं, फिर उसका ज्ञान प्राप्त करते हैं, फिर सामान इकट्ठा करते हैं, फिर बनाते हैं, फिर भी बनता है, कभी नहीं बनता। हा? हम चित्तकण हैं, वो विभूचित है। इसलिए वेदांत ने फिर कहा, अधिकंत भेद निर्देशात दो एक बाईस अस्मादिवच्च तदनुपपत्ति। जैसे लकड़ पत्थर से भगवान की तुलना नहीं हो सकती, ऐसे जीव की भी भगवान से तुलना नहीं हो सकती। अनंत अंतर है।
तो फिर हमको आनंद मिले कैसे और हम कौन हैं ये जाने कैसे? तो अगर हम भगवान को जान ले तो अपने आप को जान सकते हैं। भगवान को जान ले। हम उनसे उत्पन्न हुए हैं ना। ये तो वायुमान भूतानि जायन्ते। अनादि है, लेकिन उत्पन्न उन्हीं से है, उन्हीं के अंश है ना। तो उनको बिना जाने अपने आप को नहीं जान सकते। तो उनको जानने के लिए हमने बहुत मंथन किया तो पता चला उनको कोई नहीं जान सकता, वो इंद्रिय मन बुद्धि से परे हैं। लेकिन अगर वो अपनी कृपा से अपनी इंद्रिय मन बुद्धि की शक्ति हमको दे दे तो हम उनको जान ले, पा ले। और इसी आधार पर अनंत जीवों ने, हमारे भाइयों ने भगवान को प्राप्त किया है। लेकिन वो हमको अपनी दिव्य शक्ति कब देंगे, इसमें भी कोई शर्त होगी। उनकी कृपा में भी कोई शर्त होगी। हाँ। तीन मार्ग बताए गए, कर्म, ज्ञान, भक्ति। तो पहले कर्म धर्म पर विचार किया गया वेदों, शास्त्रों, पुराणों के द्वारा। बहुत डिटेल में और आपको बताया गया कि कर्म धर्म में छह नियम हैं। देश, काल, द्रव्य, कर्ता, मंत्र, विधि। इन छहों में एक भी त्रुटि हो जाए तो कर्म धर्म करने वाले की हानि होती है। उसको दंड मिलता है। ऐसा नहीं कि कर्म बेकार गया। विस्तार पूर्वक बताया गया कि उसका फल भी यही माइक लोक है। कितने बड़ा कर्म धर्म वाला हो, उससे न तो आनंद मिलेगा, न दुख जाएगा। दोनों समस्याएँ नहीं हल होंगी, क्योंकि जहाँ तक कर्म हमको ले जाता है, वो माया के अंडर में है, अर्थात ब्रह्मलोक तक। तब दूसरे मार्ग पर विचार करना चाहिए। उस मार्ग का नाम है ज्ञान मार्ग। ये ज्ञान मार्ग क्या है? भगवान का दो स्वरूप मैंने आपको बताया था, आप भूले न होंगे। द्वेभाव ब्रह्मणो रूपे, एक निर्गुण निर्विशेष निराकार ब्रह्म, एक सगुण सविशेष साकार ब्रह्म।
और ये भी आपको बताया था कि जो निर्गुण निराकार ब्रह्म ही को मानने वाले थे शंकराचार्य, उन्होंने सगुण साकार भगवान को भी माना उसी लाइफ में। और फिर कोई माने न माने, इससे कोई मतलब नहीं। वेद कहता है, इसलिए वो माननीय है। तो ये दो स्वरूपों में निर्गुण निर्विशेष निराकार ब्रह्म के उपासक को ज्ञानी कहते हैं और सगुण सविशेष साकार रामकृष्ण के उपासक को भक्त कहते हैं। तो निराकार ब्रह्म की उपासना और साकार ब्रह्म की उपासना में भेद है, <coughs> बहुत भेद है। पहला अधिकारी, ज्ञान का अधिकारी कौन है? शंकराचार्य से पूछो, अरे वेदों से पूछो, कहीं पूछो तो बताते हैं कि चार योग्यता हो तो ज्ञान में प्रवेशिका मिलेगी, दाखिला होगा। जैसे लॉ पढ़ने के लिए बीए की डिग्री ज़रूरी है, ऐसे ही। तो उन चार योग्यताओं में पहली है शांतो दांत उपरत तितिक्षु। शांत हो जाए पहले, और दांत हो जाए पहले, और उपरत हो जाए पहले, और तितिक्षु बन जाए पहले। इसका डिटेल समझ लो। इसका डिटेल है विवेक, वैराग्य, समाधि सट संपत्ति, मुमुक्षुत्व, ये चार। विवेक माने ये जानना कि हम आत्मा है, शरीर नहीं है। जानना माने मानना। जान तो आप लोगों ने भी ले सुन लिया तो जान लिया, मतलब जानने से काम नहीं चलेगा। बार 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 चिंतन के द्वारा पक्का हो। हर समय रियलाइज करें आप, हम आत्मा हैं, महसूस करें इसको विवेक। और वैराग्य किसे कहते हैं? संसार में जो कुछ भी है जड़ चेतन, इसमें न राग हो न द्वेष हो, दोनों न हो।
ये वैराग्य। और फिर समाधि सट संपत्ति। शम माने मन पर कंट्रोल, दम माने इंद्रियों पर कंट्रोल, श्रद्धा माने गुरु और वेद के वाक्य पर अटल विश्वास, समाधान, उपरति, तितिक्षा, सहनशीलता, ये छह है समाधि। इनको चार में कह दिया और विवेक वैराग्य को नहीं रखा। शांत दांत उपरत तितिक्षु। इसमें पहला ले लो, शांत माने क्या होता है? मन पर कंट्रोल। अगर जगत गुरु शंकराचार्य होते तो उनसे हम नम्रता पूर्वक पूछते कि मन पर कंट्रोल कैसे होगा? तब आपके यहाँ हमने दाखिला मिलेगा। ये अपना तुम जानो कैसे होगा। रे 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 भाई, ऐसा नहीं चलेगा। जब आप जगत गुरु हैं तो आपको यह भी बताना होगा कि ये श्रम कहाँ से आएगा? क्यों? इसलिए कि श्रम के लिए तो वेद बड़े जोरों से कह रहे हैं कि क्षण मायाति पातालम क्षणम जाति नभस्थलम। एक क्षण में मन पाताल पहुँच जाता है, बड़ा चंचल है, इस पर कोई कंट्रोल नहीं कर सकता। चंचलत्व मनोधर्मो बन्नेर धर्मो यथोष्णता। चार अट्ठानबे महोपनिषद वेद कह रहा है। जैसे अग्नि का धर्म है जलाना, ऐसे मन का धर्म है खड़े न होना। तो आप इसके धर्म को कैसे मिटा देंगे? धर्म तो नहीं मिट सकता, अग्नि का धर्म कोई मिटा सकता है जलाना। तो मन का धर्म है, नेचर है, चलता रहेगा चलता रहेगा। अपि बन्यसनाद ब्रह्मन विषमचित्त निग्रह। अग्नि को खा ले कोई आदमी, ये भी पॉसिबल हो जाए, मान लेते हैं। लेकिन मन पर कंट्रोल कर रहे, ये असंभव है। वेद कह रहे हैं। अरे हमारे यहाँ ऋषभ भगवान का अवतार हुआ था भारत में।
उनके सामने सिद्धियाँ आई। अणिमा, लघिमा वगैरह सिद्धियाँ होती हैं। आप यहाँ बैठे हैं और अगले सेकंड में इंग्लैंड पहुँच जाए शरीर के सहित। आप किसी के अंदर घुस जाए, वो क्या सोच रहा है नोट कर लें। तमाम बातें इम्पॉसिबल जो है ऐसे, वो सब सिद्धियों से होती हैं। इतने भारी हो जाए कि कोई उठा न सके हज़ारों आदमी। और इतने हल्के हो जाए कि फूंक दो तो उड़ जाए। तो ये सिद्धियाँ जब आई तो पूछा ऋषभ ने, आप लोग कैसे आई, कहाँ से आई, क्यों आई? कहा, महाराज, आप महा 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 पुरुष है तो हम आपकी सेवा के लिए आए। हंसे हंस कर कहते हैं मैं ही मिला हूँ तुमको, भाग गया यहाँ से। न कुर्यात करिचित सख्यम मनसी हन भागवत पाँच छह तीन। किसी बुद्धिमान आदमी को मन पर विश्वास नहीं करना चाहिए। सब लोग नोट कर लो। योगियों को भी जिस योग का शब्दार्थ है योग चित्त वृत्ति निरोधा। सब बकवास है। चित्त वृत्ति निरोधा। पतंजलि के बाप को भी नहीं था मन पर निरोध। अरे भगवान कह रहे हैं, न कुरुजात कधिचित सख्यम मनसी हनवस्थिते योगिना कृतमैत्रस्य पत्थर जाए वो पुंश्चली। बड़े बड़े योगियों को जो नया स्वर्ग बना दिए विश्वामित्र, उनको भी भ्रष्ट कर दिया, उनके मन को भी अप्सरा में आसक्त कर दिया। ऐसा मन है दुष्ट और पावरफुल। पाँच छह चार। भगवान ने तमाम अपनी बड़ी बड़ी शक्तियाँ गिनाई हैं, गीता में भी, भागवत में भी तो उस मन को सबसे बड़ा पावरफुल बताया है। <coughs> दुर्जया नाम हम मन। ग्यारह सोलह ग्यारह, भागवत। सबसे बड़े बलवानों में टॉप करता है मन। जितने बलवान हो हुए हैं, सब भीमसेन हो, चाहे वो भीष्म पितामह हो, कुछ नहीं है। देखो अर्जुन, जिसके लिए भगवान ने कहा वीराणाम हम अर्जुना, सब वीरों में मैं अर्जुन हूँ। यानी अर्जुन टॉप करता है। वो अर्जुन कह रहा है भगवान से कि महाराज, आप बार बार कहते हैं, मन पे कंट्रोल करो, मन पे कंट्रोल करो। चंचलम नहीं मना कृष्ण प्रमाथि बलवत दृढ़ इतना चंचल है महाराज। भयो बस दुष्कर्म। इस पर कंट्रोल कैसे करें? जो बड़े बड़े योगींद्र नहीं कर सके, विश्वामित्र, पराशर, बड़े बड़े। तो साधारण मनुष्यों से शंकराचार्य आशा करते हैं, मन बस कर लो, फिर आ जाओ। फिर क्या को आए तुम्हारे पास? जब मन हमारे बस में हो जाए, फिर क्या ज़रूरत है? जो उर्वशी पर विजय प्राप्त करने, जिसे विश्वामित्र वगैरह नहीं कर सके, वो अर्जुन। वो कह रहा है, चंचलम भी मना कृष्ण, छह चौतीस गीता। और भगवान ने एडमिट किया, असंशयम महाबाहो मनो दुर्निग्रह चलम मान लिया मैंने। बहुत चंचल है मन, बहुत पावरफुल है अर्जुन। तू गलत नहीं कह रहा है। माना कि तू ब्यूरो में टॉप करता है। तो मन पर निग्रह करना ये किसी के बस का नहीं है। जो माया पर कंट्रोल कर ले, वो मन को बस में कर सकता है जजमेंट। जो माया को जीत ले, और माया को कोई नहीं जीत सकता। दैवी हेषा गुणमयी मम माया। दुरत्यया मामेव जे प्रपद्यन्ते माया में ताम तरंति ते। जो केवल मेरी ही शरण में आएँगे, वे ही माया को पार कर सकते हैं मेरी कृपा से। और जब माया जाएगी तो सब भागेंगे बिस्तर बाँध बाँध के। ओ मन हो चाहे मन का बाप हो, अरे माया का पुत्र ही तो है मन सबसे बलवान। और इसके साथ बड़े बड़े सेनापति हैं। काम, क्रोध, लोभ, मोह, एक से एक बलवान। और सब अंदर बैठे हैं, घात लगाए। इस समय आप लोगों को कोई देखे तो कहे, ये सब लोग काम, क्रोध, लोभ, मोह, माया से परे हैं।
हाँ लगता तो है ऐसे ही। लेकिन अगर कोई अपने बगल वाले को जरा संयोग कर दे, आ गया आ गया वो अंदर बैठा था, एक शब्द बोल दे, इडियट, बेवकूफ़, बस हो गई लड़ाई शुरू। इतना बलवान है ये शत्रु। अरे शब्द ही तो बोला है वो, तुमको मारा तो नहीं। अरे हमको इडियट कहा। अरे कहा तो तुम हो तो नहीं गए, और अगर हो गए तो फीलिंग किया इसलिए ना, तो फिर इडियट हो। अगर किसी के एक शब्द से और तुम वैसे ही बन भी गए प्रैक्टिकल, तो तुमसे बड़ा इडियट कौन है? आ? अगर न बनते तुम, सुन के हँसते रहते, तो फिर वही इडियट होता बोलने वाला, और तुम बच जाते। तुम तो तुरंत उससे अधिक चले गए आगे। तो मन को वश में करना, ये बिना भगवत कृपा के, और भगवत कृपा के लिए ये कर्म और ज्ञान काम नहीं देगा। इसके लिए शरणागति, उसी को भक्ति कहते हैं। तो जो भक्ति के द्वारा भगवत कृपा प्राप्त करेगा, उसका सब मामला समाप्त, झगड़ा खत्म, बिना परिश्रम के। और नहीं तो रिद्धि मिले, सिद्धि मिले, आत्मज्ञान हो जाए, समाधि हो जाए। अभी आगे हम आपको बताएँगे कि ज्ञानियों को अंत में क्या मिलता है। वहाँ भी मन पर कंट्रोल नहीं हो सकता, और अगर होता है तो थोड़ी देर को, टेम्परेरी। तो टेम्परेरी तो डॉक्टर लोग मन पर कंट्रोल करा देते हैं आपको, इंजेक्शन लगाया जरा सा, अब आप समाधि में चले गए। अब कोई गाली दे, कोई आपको कुछ भी कहे, झापड़ लगावे, कोई असर नहीं होगा आपके ऊपर। अरे इतना काट कूट करता है डॉक्टर, आप आराम से लेटे रहते हैं। तो टेम्परेरी रिलीफ जो होता है समाधि में, और जब समाधि से बाहर आया और हमला किया माया ने, और गया मन।
बड़े बड़े स्वयं शंकराचार्य ने कह दिया, ज्ञानम चरति। मनु जी ने कहा, आरूढ़ योगों की निपात्यतेधा। शंकराचार्य कह रहे हैं, ज्ञान की अंतिम सीमा पर पहुंचकर भी ज्ञानी का पतन हो जाता है। अरे शंकराचार्य की क्या हैसियत है? शंकराचार्य के Guru, गोविंदाचार्य के Guru, गौड़पादाचार्य के Guru, सुखदेवाचार्य के Guru, वेदव्यास के Guru के Guru के Guru Brahma. वो कह रहे हैं, ये निरविंदाक्ष विमुक्त मानिनस वैयस्त भावाद विशुद्ध बुद्धया आरुह्य कृच्छ्रेण परम पदम ततः पतंत्यधोना धृत जुष्मदंघ्रया। Shri Krishna भगवान से कह रहे हैं कि महाराज, ये ज्ञानी लोग जो अष्टांग योग करते हैं, चार मैंने आपको बता दिए ना, अब इसके बाद में होता है श्रवण, फिर मनन, फिर निधिध्यासन, फिर समाधि। ये पाँच है अंतरंग और चार है बहिरंग। तो आठ करके जो चोटी पर पहुँचता है उसका भी पतन हो जाता है। अगर Shri Krishna भक्ति नहीं किया तो तो पतन माने क्या? मन संसार में गया, यही तो पतन है। तो मन पर कंट्रोल कहाँ हुआ उन ज्ञानियों की सिद्धावस्था में भी? और शंकराचार्य कहते हैं पहले शांत हो करके फिर मेरे पास आओ। इसका रहस्य क्या है आगे बताएँगे। बोलिए लाडली लाल की।